हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स आज आपके जीन पियाजे के वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो आपके एग्जाम में लगभग रिपीट होते रहते हैं और बार बार रिपीट होते रहते हैं। आज आपका एक टॉपिक नंबर वन है और इसके मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर करा रहा हूँ। इसी तरीके से आपके जो बाकी के टॉपिक रहेंगे, लाइक आपका पियाजे हुआ, कोलबर्ग हुआ, पियाजे तो आज ही आपका वाइगोत्स्की हुआ, इंटेलिजेंस हुआ, असेसमेंट इवोल्यूशन हुआ, हेरिडिटी एनवायरनमेंट हुआ, सोशलाइजेशन हुआ, जितने भी आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेंगे या दूसरे भी आपके अदर सब्जेक्ट के टॉपिक रहेंगे, फॉर एग्जांपल आपके ईवीएस से हुए, मैथमेटिक्स से हुए या आपके लैंग्वेज से हुए, तो उन टॉपिक के इसी तरीके से वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर मैं आपको कराऊंगा जो आपकी हर शिफ्ट के अंदर बार बार आपको रिपीट होते हुए देखते हुए मिलते हैं। तो I think आज आपका जीन पियाजे से जितने भी क्वेश्चन रहते हैं वो आज मैंने आज की वीडियो के अंदर लिए हुए हैं। आप लोग जब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगाओगे और मेरे ख्याल से जितना मेरा अनुभव है शायद ही कोई एक क्वेश्चन आपको ऐसा देखने को मिलेगा जो आपकी नज़रों से बच जाए या जिसको आप लोग सोल्व ना कर पाओ, वरना मोस्टली क्वेश्चन ये क्वेश्चन होते हैं जो बार बार आपके एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। तो चलिए देखते हैं उन क्वेश्चन को जो आपके एग्जाम में देखने को आपको मिलेंगे। ठीक है, थोड़ा सा मैं इनको डिटेल में बताऊंगा क्योंकि देखिए मैं जितनी भी मेरी क्लास चल रही है यूट्यूब के ऊपर मैं बड़ी डिटेल में चीज़ों को एक्सप्लेन कर रहा हूं, क्योंकि अगर मैं आपको चीज़ें डिटेल में समझा दूंगा तो I think एक क्वेश्चन से कई सारे क्वेश्चन सोल्व आपको देखने को मिल जाएंगे। क्योंकि यार आपके सीटेट के एग्जाम में बार बार यही क्वेश्चन मतलब रिपीट होते रहते हैं, रिपीटेशन बहुत ज़्यादा होता है सीटेट के एग्जाम के अंदर। तो आज आपका टॉपिक नंबर फर्स्ट है और इसकी शुरुआत आज से हम आपकी करते हैं। साथ में आपकी मिक्स क्लास चलती रहेगी, बाकी के जितनी भी आपकी क्लास रहती है दूसरे सब्जेक्ट की उनके मिक्स क्वेश्चन आंसर की क्लास भी मैं आपके साथ साथ के साथ चलाता रहूंगा। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स कर लेते हैं आज आपके जीन पियाजे की class number first question answer वाली। उसके अलावा भैया आपका सीटेट का कोर्स है और जिसकी क्लास आपकी शुरू हो गई है, कल मेरी सीडीपी की पहली क्लास थी। और इसके साथ में आपको कंटेंट जो चाहिए, क्योंकि बच्चों की एक बहुत बड़ी दिक्कत ये रहती है कंटेंट नहीं मिल पाता, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन नहीं मिल पाते, कंटेंट नहीं मिल पाता, मॉक टेस्ट लगाने के लिए फिर बच्चे अलग से परचेज करते हैं क्योंकि पेपर आपका ऑनलाइन रहता है। और साथ में बाकी के जो आपके सब्जेक्ट रहते हैं, फॉर एग्जांपल सोशल साइंस रहता है, साइंस रहता है, संस्कृत रहता है, तो उनको डिटेल में पढ़ने के लिए और जितने भी आपको सब्जेक्ट है अगर आपको सारी चीज़ें डिटेल में पढ़नी है तो आप लोगों को ये मेरी application Sachin academy official Google पे जाना, वहाँ से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना और वहाँ पर ही आपकी क्लासेज आपको स्टार्ट हो जाएगी विद मटेरियल के साथ, आपको सारा कंटेंट एक साथ मिल जाएगा। ठीक है, तो एग्जाम तक आपको इसके अलावा और कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप लोग एक एकांत में रहकर सारी चीज़ें करना चाहते हो। ठीक है, तो ये बात मैंने आपको बता दी। साथ ही आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई, क्योंकि आपके एग्जाम तक आपकी सीटेट की क्लास चलने वाली है इसी तरीके से मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो दो, जो बच्चे जो तरीका आपको ठीक लगे आप लोग कर सकते हो, यूट्यूब से पढ़ना चाहे यूट्यूब से पढ़ सकते हो और क्लास से पढ़ना चाहे क्लास से पढ़ सकते हो, वहाँ आपको कंटेंट भी मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए आपकी स्क्रीन पर सामने क्वेश्चन आ गया। पहला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर है, साथ के साथ आप भी आंसर देने की कोशिश करना और चीजें मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में आपको एक्सप्लेन करता जाऊंगा, उनको समझ जाना और उसके बाद प्याजे का क्वेश्चन आप लोग लगा के देखना, सारे ही आंसर आपके सोल्व हो जाएंगे, इतना मैं आपको भरोसा दिलाता हूं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन। सभी को गुड इवनिंग, मैं ठीक हूं, आई होप आप लोग सब ठीक होंगे। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं जो आपके सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है कि जीन पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार किस चरण पर बच्चे जटिल समस्याओं यानी जो कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम होती है उनके समाधान में तर्क का इस्तेमाल करने में सक्षम हो जाते हैं, वह आपको बताना है। अब देखिए चार स्टेज यहां पर दी हुई है, इंग्लिश में नाम आपको इनके याद करने हैं। सेंसरी मोटर स्टेज जिसमें बच्चा आपका जन्म से लेकर दो साल तक का होता है, प्री ऑपरेशनल स्टेज दो साल से लेकर सात साल तक का होता है, कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज सात साल से लेकर ग्यारह साल या बारह साल तक मान सकते हो, और फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज ग्यारह साल से लेकर चौदह साल या पंद्रह साल तक या इससे आगे की स्टेज आप लोग इसको मान सकते हो। तो यहां पर क्वेश्चन में आपको दिया है कि बच्चा समस्या समाधान में तर्क का इस्तेमाल करने लग जाता है, बट क्वेश्चन उसने दिया है जटिल समस्याओं के समाधान में। अब आप लोगों को पता होगी कि जो आपकी कंक्रीट स्टेज होती है यानी कि आपकी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था होती है, इसमें बच्चा तर्क करना स्टार्ट कर देता है, यानी कि बच्चा तार्किक चिंतन करना स्टार्ट कर देता है। क्या करना स्टार्ट कर देता है? बच्चा तार्किक चिंतन स्टार्ट कर देता है, यानी कंक्रीट वस्तुओं के प्रति। आप बच्चों को कोई भी चीज दिखा दो, फॉर एग्जाम्पल आपने बच्चों को घड़ी दिखाई, वो चीज दिखाई कि बेटा ये चीज आपको दिख रही है घड़ी, तो देखो इस घड़ी की हेल्प से हम लोग टाइम देखते हैं। ठीक है, इस घड़ी की हेल्प से बच्चों को आपने कुछ मेटल वगैरह का कोई कॉन्सेप्ट समझा दिया, इस घड़ी की हेल्प से आपने बच्चों को कोई एंगल यानी कोण के बारे में चीज समझा दी। तो आपने कोई कॉन्क्रीट चीज ले ली यानी मूर्त वस्तु ले ली जिसको आप लोग देख सकते हो, पकड़ सकते हो, छू सकते हो, वो होती है आपकी कॉन्क्रीट चीज यानी मूर्त वस्तु है। तो आपने एग्जाम्पल ले लिया घड़ी का और इस घड़ी का एग्जाम्पल लेके बच्चों को आपने मूर्त चिंतन कराना स्टार्ट करा दिया और बच्चे मूर्त चिंतन करना स्टार्ट कर रहे हैं। बट अगर आप लोगों ने घड़ी का यहां पर कॉन्क्रीट चीज नहीं ली, इसको छुपा दिया आपने और बच्चों से आपने क्वेश्चन पुटअप किया कि बच्चे बेटा अगर आपके एक घड़ी के अंदर नौ बज रहे हैं तो वहां पर कितने डिग्री का आपका एंगल बनेगा, इस तरीके का क्वेश्चन आपने बच्चों से पुटअप किया। तो एक क्वेश्चन आपका सिंपल हुआ, हार्ड हुआ, यहां पर कोई कॉन्क्रीट चीज नहीं है अब सामने, ठीक है। तो यहां पर क्वेश्चन हो गया आपका हार्ड, यानी कि जटिल प्रॉब्लम हो गई, कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम हो गई। तो इस प्रॉब्लम में बच्चों को जो चिंतन करना पड़ रहा है वो चिंतन आपका एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग करनी पड़ रही है, यानी कि आपका अतार्किक चिंतन करना पड़ रहा है, ठीक है। यानी कि आपकी एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग आप लोग इसको लिख सकते हो, कैसी आपकी एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग यहां पर करनी पड़ रही है, ठीक है। एक चीज आपको ध्यान रखनी है जो बच्चा चिंतन स्टार्ट करना शुरू कर देता है वो करना स्टार्ट कर देता है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, लेकिन उसके चिंतन में जो परिपक्वता यानी कि मैच्योरिटी आ जाती है, एक साइंटिस्ट की तरह जब वो चिंतन करना स्टार्ट कर देता है तो वो आपका फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में करना स्टार्ट कर देता है। तो जटिल समस्याओं के समाधान के अंदर जो बच्चा चिंतन करना स्टार्ट करेगा या अतार्किक चिंतन बच्चा स्टार्ट करेगा तो वो आपका फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज के अंदर बच्चा स्टार्ट कर देता है। आंसर आपका फोर्थ यहाँ पर सही बन जाएगा। ठीक है, तो समझ गए आप लोग, जो मैंने एक एग्जाम्पल दिया आपका वॉच के माध्यम से आपको एक एग्जाम्पल दिया। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, एक अभिकथन असर्शन का क्वेश्चन दिया हुआ है कि जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की एक प्रमुख आलोचना, यानी इसको क्रिटिसाइज किया गया था। बहुत ऐसे मौके हैं जहां पर जीन पियाजे के सिद्धांत की आलोचना की गई, लेकिन आपके सीटेट के एग्जाम में पर्टिकुलर सिर्फ दो तीन आलोचना है जो बार बार पूछी जाती है। ठीक है, उनके बारे में बात करेंगे। क्या आलोचना की गई? उनका यह विश्वास है कि सभी बच्चे चार चरणों के क्रम में एक ही तरीके से प्रगति करते हैं। देखिए, जीन पियाजे ने कौन कौन सी स्टेज दी थी? अभी गई आपकी सेंसरी, प्री ऑपरेशनल, कॉन्क्रीट और फॉर्मल, ये चार स्टेज दी थी। अब जीन पियाजे ने यह कहा कि जो बच्चों का जो विकास होता है वो पर्टिकुलर एक स्टेज के अकॉर्डिंग ही दूसरी स्टेज में जाएगा, तो स्टेज बाय स्टेज बच्चों का विकास होता है। ठीक है, यानी बच्चों का विकास आपका निरंतर रूप से नहीं चलता, स्टेज बाय स्टेज चलता है। मान लीजिए बच्चा सेंसरी मोटर स्टेज में है तो बच्चा ये क्रियाएं करेगा, जब बच्चा प्री ऑपरेशनल में चला जाएगा फिर ये वाली क्रियाएं करेगा। ठीक है, तो बच्चे ने स्टेज बाय स्टेज विकास की बात कही थी जीन पियाजे ने। अगर जैसे बच्चा मान लीजिए प्री ऑपरेशनल स्टेज के अंदर है और वहां पर बच्चा कोई एक्टिविटी कर रहा है, कोई क्रिया कर रहा है, मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आपका आ, वो कर रहा है, आपका जीववाद का कंसेप्ट बच्चों को नहीं आया उसमें प्री ऑपरेशनल स्टेज के अंदर, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूं, तो अगर बच्चों को हम एक अच्छा एनवायरमेंट दे दे, फॉर एग्जाम्पल अगर हम बच्चों को एक अच्छा एनवायरमेंट दे दे, तो क्या बच्चा जीववाद के कंसेप्ट को सीख नहीं पाएगा? बिल्कुल सीख पाएगा। तो जीन पियाजे के सिद्धांत की यह आलोचना हुई कि जो इन्होंने अपनी चार स्टेज दी थी, इन चार स्टेज को इन्होंने कहा कि इनके अंदर चेंज नहीं हो सकता। क्या नहीं हो सकता? इनके अंदर चेंज नहीं हो सकता, यानी कि इनको इन्होंने अपरिवर्तनशील बताया था। जबकि इनके अंदर चेंज हो सकता है अगर हम बच्चे को एक अच्छा एनवायरमेंट दे दे, यानी कि अगर हमें बच्चे को एक अच्छा वातावरण दे दे तो बच्चे के इस विकास के अंदर चेंज किया जा सकता है। ठीक है, और सबसे ज्यादा जो इस क्रिटिसाइज हुई थी, जो स्टेज हुई थी, वो आपकी प्री ऑपरेशनल स्टेज ही देखने को मिली थी। ठीक है, और भी आलोचना हुई थी, अपने बच्चे के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर दिया था, वो सब चीज आपके एग्जाम में नहीं आती। सबसे ज्यादा यही आती है कि जो इन्होंने चार स्टेज को अपरिवर्तनशील बताया था। ठीक, तो पहली आलोचना सही है यहाँ पर आपकी।
अगला तर्क यहां पर इसके बारे में दिया हुआ है कि सामाजिक और सांस्कृतिक कारक संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जो बात मैंने आपसे कही, वातावरण यानी कि एनवायरमेंट, एनवायरमेंट में कौन कौन से फैक्टर आ जाएंगे, सामाजिक आ जाएगा, ठीक है, और सांस्कृतिक कारक भी Cognitive Development में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगर कोई बच्चा मान लीजिए प्री ऑपरेशनल स्टेज में, जैसे मैंने फॉर एग्जांपल आपका जीववाद का कंसेप्ट बताया, तो बच्चे को अगर अच्छा एनवायरमेंट दे दे, उसकी प्रैक्टिस करा दे, उसको चीजें समझा दे, तो उन कंसेप्ट को भी सीख सकता है बच्चा जिन कंसेप्ट को नहीं सीख पा रहा है। तो यहां पर आपका अभिकथन सही दिया हुआ है, तर्क भी सही दिया हुआ है, और जो आपका तर्क दिया हुआ है यानी आर, वो सही व्याख्या करता है, एक ही आंसर आपका पहला सही हो जाएगा, ठीक है। इसलिए इनके सिद्धांत की आलोचना की गई थी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अगला आपका जीन पियाजे को लिखा हुआ है जो पियाजे, ठीक है, इसको ठीक कर लो भाई, जीन पियाजे। जीन पियाजे के अनुसार मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में बच्चे तर्कपूर्ण ढंग से सोच पाते हैं पर उनमें कठिनाई आती है। यहां पर थर्ड स्टेज की बात हो रही है, आपकी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था की बात हो रही है, जब बच्चा आपका सात से लेकर लगभग ग्यारह साल तक का बच्चा होता है। तो आपको यह बतानी है कि इन चार ऑप्शन में से कि कौन सा इस स्टेज के अंदर नहीं कर पाता। देख लेते भैया, आपका पहला इसमें दिया हुआ है आपका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन यानी कि प्रतीकात्मक प्रतिनिधित्व। देखिए सिंबॉलिक जो आपका रिप्रेजेंटेशन होता है बेसिकली आपका प्री ऑपरेशनल स्टेज की जगह आपका ये बच्चा इस चीज के अंदर सीख लेता है। कंक्रीट की जगह जो आपकी प्री ऑपरेशनल स्टेज होती है यानी कि पूर्व संक्रियात्मक अवस्था होती है, उसमें बच्चा जब दो साल से लेकर सात साल तक का होता है तो उसको प्रतीकात्मक सोच का बच्चे के अंदर विकास हो जाता है। यानी जब किसी सिंबल को वो उसके सामने नाम लिया जाता है तो उसकी छवि बच्चे के माइंड के अंदर छप जाती है। आपके सीटेट के एग्जाम में देखिए इससे संबंधित सबसे ज्यादा क्वेश्चन आ जाते हैं सिंबल से संबंधित। सीटेट के एग्जाम में क्वेश्चन आया कि बच्चे के सामने एक पापड़ या लेज की फोटो दिखाई गई और उसको देखकर बच्चे ने कहा तितली, ठीक है, तो बच्चे के अंदर सिंबॉलिक थॉट की इमेज बन गई। बच्चे के सामने एक टीचर ने कहा कि साइकिल से संबंधित कुछ चीज पूछी तो बच्चे के माइंड में एकदम साइकिल की इमेज बन गई, ठीक है, तो आपकी सिंबॉलिक थॉट हो गई। और मेरे वाला फेवरेट एग्जाम्पल जो मैं आपको देता हूं और मजाक मत उड़ाना उसका, जब हम छोटे से थे और, और चीजें खेलते थे तो हम क्या काम करते थे, एक डंडा लेते थे या झाड़ू लेते थे, पैर के नीचे डाली और उसको घोड़ा बनाया कि चल मेरे घोड़े तुक तुक तुक, इस तरीके से खेलते थे। क्योंकि हमको पता था कहीं ना कहीं कि जो घोड़ा होता है उसके ऊपर बैठ के इस तरीके से सवारी की जाती है और तुक तुक की आवाज निकाली जाती है, इस तरीके से निकालता है, ठीक है। तो ये जो सिंबॉलिक थॉट होती है, जो प्रतीकों की सोच विकसित हो जाती है बच्चे के अंदर, जैसे कुछ नाम लोगे उसके माइंड में वो सोच आ जाएगी। आप उसके सामने नाम लोगे मम्मी, ठीक है, तो मम्मी की सो उसके माइंड के अंदर छवि बन जाएगी। दूध का नाम लोगे, दूध की छवि माइंड के अंदर बन जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके की जो सिंबॉलिक थॉट है वो बच्चे के माइंड में प्री ऑपरेशनल स्टेज के अंदर बन जाती है। क्वेश्चन हमसे पूछा है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था का।
अगला है संरक्षण के कार्य यानी कंजर्वेशन के कार्य। कंजर्वेशन बेसिकली क्या होता है, देखिए कंजर्वेशन का कई बार मैं आपको बता चुका हूं। कंजर्वेशन का मतलब होता है जब हम किन्हीं दो चीज या किन्हीं भी चीजों के शेप और साइज में आ, कुछ चेंज कर दे, किसी भी वस्तु के शेप और साइज में चेंज कर दे, बट उनकी क्वांटिटी सेम रहे। और बच्चा जब इस चीज के कंसेप्ट को समझ जाता है, ध्यान से सुनना, जब इस चीज के कंसेप्ट को समझ जाता है तो आपका वो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था के अंदर आ जाएगा। देखिए वो कैसे समझाता हूं, बार बार मैं इसका एक एग्जांपल आपको देता हूं क्योंकि मेरे यहाँ पर टीएलएम ज्यादा नहीं है, वरना मैं आपको और भी टीएलएम दिखा सकता था। जैसा मान लीजिए इसके अंदर एक बोतल है, एक गिलास है, तो दोनों के अंदर सेम क्वांटिटी के अंदर पानी रखा हुआ है, ठीक है। तो मैंने क्या काम करा, ये जो है बोतल बड़ी रख दी, ठीक, तो बोतल बड़ी रख दी, इसके साइज और शेप में मैंने चेंज कर दिया, बट पानी दोनों के अंदर सेम रख दिया। अभी पानी सेम नहीं है, एग्जांपल देकर आपको बता रहा हूं। तो पानी दोनों के अंदर सेम रख दिया, लेकिन बच्चे को अगर आप कोई चीज दोगे तो बच्चा कौन सी चीज को पहले पकड़ेगा, बड़ी वाली चीज को पहले पकड़ेगा। उसको क्वांटिटी से मतलब नहीं है, बच्चों को मतलब होता है बड़ी चीज से मतलब। जो चीज उसको बड़ी दिखती है बच्चा सबसे पहले उसकी तरफ हाथ बढ़ाता है, ठीक है। तो आप क्वांटिटी भले किसी चीज में सेम रख दो, लेकिन चीज बड़ी दिखा दो आप बच्चे को, ठीक है, तो बच्चा उस चीज को पहले बड़ी रखता है। देखो पता क्या होता है, जैसे त्योहार आते हैं, दिवाली का त्योहार आया, ठीक है, या जैसे होली का त्योहार आया, या जैसे ईद का त्योहार आया, या जैसे क्रिसमस, जो भी त्योहार आते हैं मतलब, तो क्या काम करते हैं, जैसे लड्डू भिजवाते हैं, ठीक। तो लड्डू में क्या काम करते हैं, एक पैकेट के अंदर ये चार लड्डू रख दिए और दूसरा पैकेट भी सेम है, इसके अंदर भी ये चार लड्डू रख दिए, दोनों सेम प्रकार के लड्डू है। अब पता है क्या काम होता है, अब आते हैं बड़े बड़े पैकेट, इन बड़े बड़े पैकेट के अंदर भी क्वांटिटी बढ़ा दी, जो पैकेट होता है लड्डू फिर भी चार रखे हैं। अब किसी के घर ये लड्डू आए तो अगला आदमी क्या सोचेगा, अरे भाई मेरे लिए तो इतना बड़ा डब्बा लेकर आए, अरे भाई वो जो पहले वाला जो डब्बा है उसमें भी पहले ही चार देकर जाता था वो, पर इस बार उसने डब्बा बढ़ा दिया। क्यों? दुकान वाले ने दिमाग लगाया कि भाई आदमी बेवकूफ बनाना बहुत आसान है, डब्बा बढ़ा देता हूं मैं और उसके अलावा लड्डू सेम रखूंगा। तो बच्चों के साथ साथ आजकल बड़ों को भी बेवकूफ बनाया जा रहा है। यानी कंजर्वेशन का जो कंसेप्ट होता है, जो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में विकसित हो, विकसित हो जाना चाहिए, आजकल बड़ों में भी ये विकसित नहीं हो पा रहा है, ठीक है। इस तरीके से जो दुकानदार होता है वो आजकल बड़ों को भी बेवकूफ बना रहे हैं, ठीक है। इस तरह <laughs> समझ गए यार ये वाला कंसेप्ट। तो भाई यहां पर मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में ये आपका विकसित हो जाता है, ठीक। तो ये तो विकसित हो जाता है, इसने कहा है कि कौन से में कठिनाई आती है। अगला देखते हैं, अगला आपका डिडक्टिव रीजनिंग, जिसको आपका बोला जाता है निगमनात्मक तर्क, ठीक है। निगमनात्मक तर्क का मतलब होता है जब बच्चा नियमों पर तर्क करना शुरू कर देता है, यानी नियम से बच्चा जब आपका उदाहरण की ओर चलता है, आपका रूल टू एग्जाम्पल की ओर चलता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए बच्चों को आप कोई मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट मैथमेटिक्स सब्जेक्ट सिखा रहे हो, तो उसमें आपने पहले बच्चे को कोई नियम के थ्रू कोई फॉर्मूला बताया और फॉर्मूला बताने के बाद फिर आप उसको एग्जाम्पल की तरफ लेकर चले, तो ये आप कौन सी स्टेज के अंदर कर सकते हो? ये आप फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज के अंदर कर सकते हो, जब बच्चा आपका 11 साल या उससे प्लस का आपका बच्चा रह जाएगा, ठीक है। तो ये तो आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था के अंदर होने से रहा, ठीक है। और क्वेश्चन किसमें पूछा है कि इसमें उसको कठिनाई दिक्कत आएगी, तो दिक्कत किसमें आएगी? डिडक्टिव रीजनिंग में उसको दिक्कत आ जाएगी, मूर्त संक्रियात्मक में उसको दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि 7 से 11 साल तक का बच्चा डिडक्टिव रीजनिंग नहीं कर पाएगा। 7 से 11 साल तक का बच्चा जो कर पाएगा वो करता है इंडक्टिव रीजनिंग करता है। क्या काम करता है? इंडक्टिव रीजनिंग करता है, यानी कि आपका आगमनात्मक तर्क ना करता है, एग्जाम्पल टू रूल चलता है, उदाहरण से नियम की ओर चलता है, जो आपका 7 साल से लेके 11 साल तक का बच्चा होता है। पहले आप उसको एग्जाम्पल दोगे और फिर आप उसको नियमों की ओर लेकर चलोगे, ठीक है। तो कठिनाई किसमें आएगी? कठिनाई आएगी आपको डिडक्टिव रीजनिंग के अंदर आएगी, ठीक है। तो आप लोग समझ गए, यहां पर इंडक्टिव रीजनिंग हो जाता तो ये भी सही हो जाता। उसके अलावा बात करें सीरिएशन की, तो सीरिएशन देखिए, सीरिएशन में क्या होता है, क्रमबद्धता में क्या होता है, जब बच्चा यहाँ पर किन्हीं वस्तुओं को अपना क्रम के अनुसार घटते बढ़ते क्रम में लगा सकता है, ठीक। मेरा हाथ आपको दिख रहा है, यहाँ पर बच्चे से कहेंगे बेटा इनको उंगलियों को बढ़ते हुए क्रम में लगा दो, तो बच्चा इनको बढ़ते हुए क्रम में लगा देगा, ये छोटी, ये उससे बड़ी, ये उससे बड़ी, ये उससे बड़ी, ये सबसे बड़ी, ठीक है। फिर इनको घटते हुए क्रम में लगा देगा, ये आपका सीरिएशन। ये भी बच्चा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था यानी कंक्रीट वाली स्टेज में करना स्टार्ट कर देता है, बस थर्ड वाली नहीं कर पाता, थर्ड वाली फॉर्मल के अंदर करता है। तो आंसर आपका यही आंसर आपका सही हो जाएगा। I hope आप लोग समझ गए होंगे इस क्वेश्चन के बारे में, ठीक है। चलिए बढ़ते हुए आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक। हम लोग क्या काम करेंगे, डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे सारी चीजें, एक एक ऑप्शन को निचोड़ेंगे बढ़िया तरीके से, सारे कंसेप्ट देख लेना, आज ही आपको समझ में आ जाएंगे, ठीक है। ठीक है भाई, ठीक। चलिए बढ़ते हुए आपके सामने अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है, इसके ऊपर एक बार नजर डालते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, जीन पियाजे के अनुसार जब किसी बच्चे को खिलौने दिखाया जाता है और फिर कुछ छिपा दिया जाता है, वह उसे भूलने की बजाय खिलौने को खोजने की कोशिश करता है, तो बालक में यह विशेषता डैश अवस्था में पाई जाती है, इस अवस्था को डैश कहते हैं। देखिए जब आप बच्चों के सामने एक्स वाई जेड कोई भी वस्तु हो या कोई भी खिलौना हो तो आप उसके सामने छिपा दो और उस छिपी हुई चीज को भी बच्चा ढूंढ कर निकाल देगा। आप उसके सामने मोबाइल छिपा दो, खिलौना छिपा दो, या की जो चाबियां होती है वो भी छिपा दो, आप भूल जाओगे लेकिन बच्चा उसको ढूंढ कर निकाल देगा।
ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो छोटा बच्चा होता है ना, वो जो चीजें करता है, सीखता है, वो सीखता है अपने सेंसरी ऑर्गन के माध्यम से, जो उसकी ज्ञानेंद्रियां होती है, जैसे आंख हो गई, नाक हो गई, कान हो गया, जीभ हो गई और जो उसकी स्किन होती है, इनके माध्यम से जो सेंसरी ऑर्गन होते हैं, इनके माध्यम से बच्चा सीखता है, ठीक है। टच करके सीखता है, स्मेल करके सीखता है, ये इनके माध्यम से बच्चा सीखता है। जब बच्चा आपका दो साल तक का बच्चा होता है, यानी कि आपका सेंसरी मोटर स्टेज के अंदर बच्चा होता है, ठीक है, यानी दो साल तक का बच्चा होता है, टच करके, सूंघ करके, यानी जो मैंने आपको सेंसरी ऑर्गन ये बताए, ठीक। तो आप बच्चों के सामने आपने कोई खिलौना रखा था, वो आपने छिपा दिया, बट बच्चा फिर भी उनको इन ऑर्गन के माध्यम से, इन ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से सीख लेगा। इसलिए सेंसरी मोटर स्टेज का नाम आपका इंद्रियगामक अवस्था, इंद्रियजीत अवस्था, संवेदी गामक अवस्था, ठीक है, पता नहीं कितने कितने नाम इसके लिखे हुए, इसलिए आप लोग इसको sensory motor stage Hindi English में नाम याद करना। तो आप लोग समझ गए क्या है। तो बालक में यह विशेषता कौन सी स्टेज में पाई जाएगी? सेंसरी मोटर स्टेज में। कौन सी में? सेंसरी मोटर स्टेज में पाई जाएगी। और ये आपका कहलाया जाता है ऑब्जेक्ट परमानेंस कहलाया जाता है। कौन सी विशेषता होती है आपकी? ऑब्जेक्ट परमानेंस होती है, जब बच्चा अपने सेंसरी ऑर्गन के माध्यम से छुपी हुई चीजों को भी ढूंढकर निकाल लेता है, ठीक है। आप लोग समझ गए। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की और नेक्स्ट नहीं, नेक्स्ट ऑप्शन की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा हूं मैं। आगे देखिए, अगला है आपका ईगोसेंट्रिज्म, ठीक है। अगला है आपका ईगोसेंट्रिज्म, यानी कि आपका अहम केंद्रिता। अहम केंद्रिता आपको इसके नाम से पता चल रहा है, अहम यानी ईगो। जब बच्चा ये सोचता है कि जो चीज वो सोच रहा है, जो चीज वो कर रहा है, जो चीज वो बोल रहा है, वो सब तो ठीक है और पूरी दुनिया गलत है, पूरी दुनिया उसके हिसाब से चलनी चाहिए, ये होता है आपका ईगोसेंट्रिज्म का, का कंसेप्ट। यानी सेंटर में किसको मानता है बच्चा? सेंटर में बच्चा मानता है खुद को, कि पूरी दुनिया बेकार, पूरी दुनिया सब जाए भाड़ में, बस मैं ठीक हूं और मेरे अकॉर्डिंग सब चीज होनी चाहिए। ये होता है आपका ईगोसेंट्रिज्म का कॉन्सेप्ट, ठीक है। अगर मुझे, मैं टीवी देख रहा हूं और अभी सिंचैन चल रहा है, तो सारे जितने भी लोग हैं ना वो सिंचैन देखेंगे बैठकर। अगर मेरा मन अभी आइसक्रीम खाने का कर रहा है और मेरा मन आइसक्रीम चॉकलेट वाली खाने का कर रहा है, तो सभी को चॉकलेट खानी चाहिए और कोई दूसरी आइसक्रीम नहीं खाएगा, ठीक है, वरना मैं नाराज हो जाऊंगा और फिर मैं रोऊंगा, और अगर मैं रो दूंगा तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो ये ईगोसेंट्रिज्म की जो भावना होती है ये छोटे बच्चों के अंदर पाई जाती है, ठीक है, कुछ बड़ों के अंदर भी पाई जाती है, ठीक है। तो फिर उनको मनाने के लिए फिर और बड़े आते हैं, ठीक। <laughs> उसके अलावा ऑब्जेक्ट परमानेंस आपका हो ही गया भाई आपका, ये प्री ऑपरेशनल में नहीं, आपका सेंसरी मोटर स्टेज के अंदर होता है। अगला है आपका रिवर्सिबल का, ठीक है, यानी जब बच्चा चीजों को उलटना पलटना सीख जाता है आपका रिवर्सिबल हो जाएगा, ठीक। यानी कि जैसे मान लीजिए आपने बच्चों को कोई भी चीज बताई, ठीक, कि दो प्लस दो कितने होते हैं, चार होते हैं, तो बच्चा सीख गया। आपने कहा दो प्लस पांच कितने होते हैं, सात होते हैं। लेकिन जब आप पूछोगे कि पांच प्लस दो कितने होते हैं, तो बच्चा नहीं बता पाता, ठीक है। तो ये आपका जब आप पलटावी का गुण होता है, ये बच्चे में नहीं आ पाता। लेकिन अगर बच्चा इसको बता दे तो समझ लीजिए बच्चा चीजों को उलटना पलटना सीख पा रहा है, यानी कि उसके अंदर रिवर्सिबिलिटी आ गई बच्चे के अंदर, ठीक है।
तो ये आपका कंक्रीट के अंदर आ जाता है। बेसिकली आपको एक बात समझनी है कि जो कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज होती है ना, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था होती है, जितनी भी प्री ऑपरेशनल स्टेज के अंदर जो कंसेप्ट, ठीक है, बच्चों को नहीं आते, जितनी अवधारणाएं, जितने भी ऑपरेशन बच्चों को नहीं आते, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था के अंदर जैसी बच्चा आता है वो लगभग सारे कंसेप्ट बच्चों को आ जाते हैं, ठीक है, इस स्टेज में पहुंचते हैं, ठीक। ये बात आप लोग समझ गए। तो आंसर आपका इसके अकॉर्डिंग सेकंड था, लेकिन बाकी के कुछ कॉन्सेप्ट मैंने आपको इसके अंदर बता दिए। बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की, अगर आगे आपकी स्क्रीन पर है कि बच्चों में संज्ञानात्मक विकास को सुसाधित करने के लिए जीन पियाजे डैश को महत्व देते हैं, जबकि लेव वाइगोत्स्की डैश को महत्व मानते हैं। तो बताओ दोनों के अंदर डिफरेंस था कुछ पॉइंट के ऊपर, कुछ इनके जो सिद्धांत है तो उन सिद्धांत के अंदर कुछ कुछ मतलब मतभेद थे। तो उन मतभेद के अंदर एक मतभेद ये था कि जीन पियाजे ने कोग्निशन को महत्वपूर्ण माना था, जबकि लेव वाइगोत्स्की ने भाषा पर बड़ा महत्वपूर्ण बल दिया था। इन्होंने भाषा को बहुत महत्वपूर्ण माना था बच्चे के विकास के लिए, जबकि पियाजे ने भाषा को इतना महत्वपूर्ण नहीं माना था, ठीक है, इन्होंने कोग्निशन को बड़ा महत्वपूर्ण माना था, ठीक। अब देखिए जीन पियाजे किसको महत्वपूर्ण मानते हैं? क्रियाओं को। जी हाँ, क्रियाओं को, एक्टिविटी को बड़ा महत्वपूर्ण मानते हैं। जीन पियाजे मानते हैं कि बच्चों को इन्होंने माना कि एक बच्चा नन्ना वैज्ञानिक है, ठीक है, बच्चों को एक उपाधि दी नन्हे वैज्ञानिक की, कि बच्चा जो होता है एक्टिव होके यानी सक्रिय होके खोजबीन के माध्यम से अपने एनवायरमेंट से, ठीक है, सक्रिय होके खोजबीन के माध्यम से चीजें सीखता है, ठीक है। वो क्या काम करता है? चीजें सीखता है, और किससे सीखता है? अपने एनवायरमेंट से इंटरेक्ट करके, यानी कि अपने वातावरण से इंटरेक्ट करके चीजें सीखता है, खुद सक्रिय होके, ठीक है। ये बात कही आपके जीन पियाजे ने कि अपने एक्टिव होके क्रियाएं करके चीजें सीखता है, जबकि जो लेव वाइगोत्स्की थे उन्होंने भाषा पर विशेष बल दिया था। तो लेव वाइगोत्स्की की जब नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें मैं आपको डिटेल में सारी चीजें बताने वाला हूं, उनसे संबंधित जो जो इंपॉर्टेंट इनके क्वेश्चन आने वाले हैं लेव वाइगोत्स्की के, ठीक है। चलिए यहां पर आपका हो गया। बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्योंकि भाषा को इन्होंने इतना नहीं, इनाम सजा नहीं, ये तो आपके होने से आंसर आपका फर्स्ट सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सामने ये रहा आपके स्क्रीन पर। जीन पियाजे के सिद्धांतों में एक बच्ची जो मानती है कि कार सजीव है, यानी जो कार है वो जिंदा है क्योंकि वह चलती है, तो वह यहाँ क्या प्रदर्शित कर रही है वो यहाँ पर बेसिकली आपको बताना है। छोटा बच्चा होता है, ठीक है, तो छोटा बच्चा आप लोग देखते हो कि जब गाड़ी चलती है तो गाड़ी चलने के दौरान क्या क्या कहते हैं कि देखो सूरज चल रहा है। हम लोगों ने भी ऐसे कहा था बचपन में कि देखो सूरज चल रहा है, ठीक है, या देखो चांद इधर चला गया, या देखो बादल चल रहे हैं। ये आपके सीटेट के एग्जाम में भी क्वेश्चन आया था कि एक बच्चे ने कहा कि देखो बादल चल रही है, या देखो जो पत्थर लुढ़क रही है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था सीटेट में कि देखो पत्थर लुढ़क रहे हैं, ठीक है।
या बाहर जाओगे तो सूरज जला देगा, बाहर जाओगे तो सूरज जला देगा, ठीक है। तो ये इस तरीके के जो कॉन्सेप्ट बच्चे के माइंड के अंदर आते हैं, तो ये बेसिकली जो कंसेप्ट होता है यही होता है आपका जीववाद का कंसेप्ट, ठीक है। यानी एनिमिज्म यानी जीववाद का कंसेप्ट होता है जब बच्चा आपका सजीव और निर्जीव चीजों के बीच में अंतर नहीं कर पाता, किसमें, लिविंग और नॉन लिविंग चीजों के बीच में अंतर नहीं कर पाता, यही आपका जीववाद का कंसेप्ट होता है। सजीव और निर्जीव चीजों के बीच में आपका अंतर यानी डिफरेंस नहीं कर पाता। आपने देखा होगा जब छोटा बच्चा होता है, छोटा बच्चा चलते चलते अगर उसका हाथ किसी दीवार से लग गया, छोटा बच्चा चलते चलते अगर उसका पैर कहीं दीवार से लग गया, या छोटा बच्चा चलते चलते कहीं गिर गया और फिर वो तुरंत रोना चालू कर देता है, तभी उसकी मम्मी भागी भागी आती है, घर वाले के घर वाले जो होते हैं सदस्य भागे भागे आते हैं और तुरंत क्या कहता है कि बेटा किसने तुझे मारा, ठीक है। तो छोटा बच्चा कहता है कि उसने मुझे मारा, धरती ने मारा या गेट ने मुझको मारा, या घर वाले तभी जाके उसकी पिटाई करते हैं कि अच्छा तूने मेरे बेटे को मारा, तो गेट को मारना शुरू करते हैं, दीवार को मारना शुरू कर देते हैं और बच्चा उस टाइम पर चुप हो जाता है, या कोई कोई बच्चा वहां पर हंसता है कि नहीं और, और मारो इसको, और मारो। तो बच्चों को पता ही नहीं है कि वो कैसी चीज है, वो निर्जीव चीजें है, ठीक है, वो निर्जीव चीजें है। तो ये बच्चे को जब ये कंसेप्ट समझ में नहीं आता, यही आपका जीववाद का बेसिकली कंसेप्ट होता है, जो प्री ऑपरेशनल स्टेज में बच्चा चीजें समझ नहीं पाता, जैसे ही बच्चा कंक्रीट के अंदर जाता है ये कंसेप्ट को बच्चा इजीली समझ जाता है, ठीक है। तो आप लोग समझ गए सेंट्रेशन, इरिवर्सिबिलिटी, सीरिएशन, ये मैंने आपको बता दिया, आंसर आपका फर्स्ट यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया। जीन पियाजे के सिद्धांत में इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जब कोई बच्चा मौजूदा स्कीमा, ठीक है, अब देखिए मौजूदा स्कीमा क्या होती है, देखिए हमारा जो माइंड रहता है, ठीक है, हमारे माइंड के अंदर पहले से ही बहुत सारी इंफॉर्मेशन, बहुत सारी नॉलेज, बहुत सारी मतलब मेमोरी पहले से स्टोर है, और जब इनका यूज करके किसी के प्रति हम कोई कंसेप्ट बना लेते हैं, यही हमारी क्या होती है, स्कीमा होती है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आप लोग सीटेट की तैयारी अभी करने आए हो, कुछ पहली बार करने आए, कुछ पहले मान लीजिए फेल हो गए होंगे, कुछ अभी करने आए, ठीक। लेकिन सीटेट से पहले आप लोगों के माइंड में कुछ ना कुछ इसके बारे में इंफॉर्मेशन या थोड़ी बहुत नॉलेज या थोड़ी बहुत मेमोरी पहले से जरूर होगी, जब आप लोग अपना टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स कर रहे होंगे, ठीक है। जो भी आप लोग अपना टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स कर रहे हो, बीएड किया हुआ या बीएल डीएलएड वगैरह जो भी आप लोगों ने किया हो, कि भाई ये कोर्स कंप्लीट होने के बाद फिर हम हमको अपना एक सीटेट का एग्जाम देना है, और उस एग्जाम देने के बाद फिर हमारा एक और मेन एग्जाम होगा जिससे हमको गवर्नमेंट जॉब मिलेगी, ठीक है। ये कहाँ से आ गया भाई, ठीक है, ये कहाँ से भेज दिया भाई तुम लोगों ने, ठीक है। उड़ जा भाई, देख इसे उड़ा दे, गेट खोल दे इसको, ठीक है <laughs> ठीक है, तो कहा था मैं भैया आपका टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स पर था आपके, तो आपके माइंड में ये इंफॉर्मेशन पहले से ही स्टोर थी, तो इन इंफॉर्मेशन का यूज करके तो आपने अपने माइंड के अंदर एक कंसेप्ट बना लिया, ठीक है। और कंसेप्ट किसका बनाया, सीटेट का कंसेप्ट बनाया कि भाई किसी भी मेन कॉम्पिटिटिव एग्जाम को पास करने के लिए जिससे हमको गवर्नमेंट टीचर हम लोग बनेंगे तो उसकी पहली सीढ़ी सीटेट है। तो आपने एक कंसेप्ट, एक धारणा बना ली, ठीक है। तो यही क्या होती है, यही आपका स्कीमा होती है, ठीक। और ये क्या रहती है, ये जो बच्चा होता है, नवजात शिशु रहता है, उसके माइंड के अंदर ये जन्मजात रहती है, जन्म से रहती है ये वाली। अब आप लोगों के माइंड के अंदर स्कीमा बनी हुई है सीटेट के एग्जाम के बारे में, ठीक है। तो सीटेट के एग्जाम के बारे में पहले से ही बनी हुई है, गेट खोल दे वरना मेरा माइंड इसी के ऊपर लगा रहेगा, ठीक ठीक है। तो अब आपके माइंड के अंदर ये स्कीमा बने हुए हैं, ठीक। तो इन्हीं स्कीमा का यूज करके आप लोगों ने और भी कंसेप्ट बना लिए कि यार सीटेट की तैयारी तो सचिन सर कराते हैं, ठीक है, वो बढ़िया तैयारी कराते हैं और एक ही बार में अपना सीटेट का एग्जाम पास करवा देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग दुनिया भर के मतलब आप लोग लोगों ने अपने माइंड के अंदर कंसेप्ट बना रखे होंगे, ठीक। अब इसने कहा है कि जो मौजूदा स्कीमा है इसके संदर्भ में नई वस्तुओं या घटनाओं को देखता है। अब जो नई जानकारी आप लोग अपने माइंड के अंदर बना रहे हो उसको क्या कहेंगे वो आपको बताना है, ठीक है। चल बैठ जाओ, कोई नहीं। पहला आपका एसिमिलेशन। देखिए एसिमिलेशन का मतलब क्या होता है, एसिमिलेशन का मतलब होता है जब आप प्रीवियस नॉलेज को नई नॉलेज से जोड़ते हो, यानी कि जब पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान से जोड़ा जाता है, ये होता है आपका एसिमिलेशन होता है, ठीक है। अब देखिए पूर्व ज्ञान क्या था आपका, पूर्व ज्ञान था आपका जो भी आप लोगों ने टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स में पढ़ा, जो भी थोड़ा बहुत जानकारी आप लोगों ने पढ़ी, उस थोड़ी बहुत जानकारी के बाद अब यहां पर आप लोग पढ़ने आ गए मेरे पास, ठीक है। तो पूर्व जानकारी को अब आप लोगों ने नई जानकारी के साथ मिलाया। अच्छा ये सर तो अब ये चीज बता रहे हैं, ये कंसेप्ट को बता रहे हैं, इससे पहले तो हमने ये वाला कंसेप्ट नहीं पढ़ा, तो आपने अपनी प्रीवियस नॉलेज को नई नॉलेज के साथ जोड़ लिया, ये होता है आपका एसिमिलेशन। इसी के अंदर एक टर्म आ जाती है आपकी एकोमोडेशन, ठीक है, एक टर्म आ जाती है आपकी एकोमोडेशन आ जाती है, ठीक है, एक टर्म आ जाती है आपकी एकोमोडेशन। एकोमोडेशन के अंदर आ जाता है कि जो आपका ये नया ज्ञान आपको मिला, कौन सा, जो आपका नई नॉलेज आपको मिली, यानी जो अभी आप लोग पढ़ रहे हो, इस नए ज्ञान को जब आप मॉडिफाई करते हो, यानी इस नए ज्ञान को जब आप संशोधित करते हो, मॉडिफाई करते हो, तो ये आपका अकोमोडेशन हो जाता है। यानी सीटेट जब आप लोग पास कर लोगे तब आप लोगों को ऐसा लगेगा यार हमारे पास तो काफी नॉलेज हो गई है, ठीक है, तो इस ज्ञान को आप लोगों ने मॉडिफाई कर लिया, तो ये आपका हो जाएगा अकोमोडेशन आपका हो जाएगा, ठीक है। तो इसने क्वेश्चन जो आपसे पूछा है, पूछा है कि मौजूदा स्कीमा के संदर्भ में नई वस्तुओं या घटनाओं को देखता है, यानी जो मौजूदा स्कीमा आप लोगों के पास था, जो भी आप लोगों ने टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स करा, उसके बाद जो नई घटना वस्तु आप लोगों ने देखी, जो आप लोगों को मैं पढ़ा रहा हूं या सीटेट के बारे में पढ़ा रहा हूं, इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे आपका एसिमिलेशन कहेंगे। क्या कहेंगे, एसिमिलेशन इसको कहेंगे, ठीक है। आप लोग समझ गए।
अगला है इसके अंदर ऑर्गेनाइजेशन यानी संगठन। संगठन बेसिकली कहा जाता है जब स्कीमाओं को रीअरेंज किया जाता है, पुनर्व्यवस्थित किया जाता है, तो इसको कहा जाता है संगठन, इसको कहा जाता है, ठीक है। इसको मैं लिख देता हूं, स्कीमा को, ठीक है, स्कीमा को रीअरेंज करने को, स्कीमा को रीअरेंज करने को या रीअरेंज करने की प्रक्रिया, स्कीमा को रीअरेंज करने की जो प्रक्रिया होती है वही आपका ऑर्गेनाइजेशन कहा जाता है। वो कैसे? पहले आप लोगों ने अपना टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स करा, उसके बाद फिर आप लोग अपना सीटेट के लिए यहां पर आगे तैयारी करने, यहां पर आपका सीटेट पास हो गया। उसके बाद फिर आप लोगों का एक मेन एग्जाम होगा। मान लीजिए आप लोग कोई सुपर टेट के एग्जाम की तैयारी करना चाहता है, कोई अपना डी ट्रिपल एस बी के एग्जाम की तैयारी करना चाहता है, या कोई अपना एक्स वाई जेड स्टेट की तैयारी के करना चाहता है। उसके बाद आप लोगों को गवर्नमेंट जॉब मिल गई, आप लोग गवर्नमेंट टीचर बन गए। तो इस तरीके से आपके माइंड के अंदर जो जो स्कीमा बन रही थी, ठीक है, कि किस तरीके से गवर्नमेंट टीचर बना जाता है, तो उसको आपने रीअरेंज कर लिया एक एक तरीके से, ठीक है। इसी को पुनर्व्यवस्थित करना, रीअरेंज करना ही क्या कहा जाता है, ऑर्गेनाइजेशन इसको कहा जाता है, ठीक है। ये आप लोग समझ गए। तो मेटाकॉग्निशन और स्कैफोल्डिंग, ये आपका जब इनके टॉपिक आएंगे तब मैं आपको बताऊंगा स्कैफोल्डिंग और मेटाकॉग्निशन के बारे में, ठीक है। तो ये आपके दूसरे टॉपिक के बारे में मैं आपको बता दूंगा। मुझे आप लोग ये बताइए कि जो मेटाकॉग्निशन होता है, अधिसंज्ञान जिसको पैरा या परासंज्ञान के नाम से जिसको जाना जाता है, ठीक है, मेटाकॉग्निशन के अंदर क्रिटिकल थिंकिंग आता है या एनालिसिस आता है? जिस बच्चे ने इसका आंसर दिया तो समझ लो वो बहुत ही प्रतिभाशाली बच्चा है। बस मुझे ये बताओ मेटाकॉग्निशन के अंदर क्रिटिकल थिंकिंग आता है या एनालिसिस आता है, जरा इसका आंसर दे दो। इसका आंसर मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर दे दो, देखता हूं कौन बच्चा इसका आंसर सही देगा, ठीक है। जल्दी से आंसर दो कमेंट बॉक्स के अंदर कि मेटाकॉग्निशन के अंदर क्रिटिकल थिंकिंग आएगा या एनालिसिस आएगा, बताओ जल्दी से, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। जीन पियाजे ने सुझाव दिया कि बच्चे बड़ों से अलग सोचते हैं और सीखते भी है। बिल्कुल सही बात है। जीन पियाजे ने चिंतन के बारे में यानी सोचने के बारे में कहा था कि जो सोचने का तरीका होता है, छोटे बच्चों का सोचने का तरीका अलग होता है, बड़े बच्चों का सोचने का तरीका अलग होता है। छोटे बच्चों की सोच बड़े बड़े लोगों की सोच के बड़े लोगों की सोच के मुकाबले में मात्रात्मक रूप से तो सेम रहती है, क्वांटिटी में तो सेम रहती है, लेकिन गुणात्मक रूप से अलग होती है, ठीक है। वो कैसे देखें मैं आपको बताता हूं कि जो बच्चों की जो सोच होती है, किसके बारे में बात हो रही है यहां पर, सोच यानी चिंतन के बारे में बात हो रही है कि जो बच्चों की सोच होती है और जो बड़ों की यानी वयस्कों की सोच होती है वो मात्रात्मक रूप से यानी कि क्वांटिटिव क्वांटिटी में तो आपकी सेम रहती है, लेकिन आपकी गुणात्मक में यानी क्वालिटेटिव रूप में वो अलग हो जाती है। वो देखिए वो कैसे होती है वो मैं आपको बताता हूं। अब भगवान ने दिमाग तो सबको बराबर दिया है, समान मात्रा में आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो क्वांटिटी में तो सेम मिलेगा सभी का दिमाग, छोटा हो बड़ा हो कोई भी हो, लेकिन सोचने का नजरिया, सोचने का एप्टीट्यूड वो आपका छोटे बच्चों का अलग मिलेगा और वयस्कों का यानी अडल्ट का अलग मिलेगा। किसी भी पॉइंट को छोटा बच्चा अपने नजरिए से अलग तरीके से सोचेगा, अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग सोचेगा, और जो बड़ा होगा वो अपने नजरिए से सोचेगा, ठीक है। तो आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि बच्चों के और बड़ों के सोचने के तरीके में ये डिफरेंस पाया जाता है कि मात्रात्मक रूप से सेम होता है बट गुणात्मक रूप से अलग होता है, ठीक है। भाषा विकास को सुसाध्य करती है अकॉर्डिंग टू जीन पियाजे जी नहीं। बच्चों की सोच वयस्कों से मात्रात्मक रूप से भिन्न होती है, मात्रात्मक रूप से भिन्न नहीं होती, मात्रात्मक रूप से सेम होती है। बच्चे एक खाली स्लेट के रूप में पैदा होते हैं और जन्म के समय नासमझ होते हैं। देखिए जो आपका इससे पहले आया था बिहेवियरिज्म यानी कि व्यवहारवाद, ठीक है, और जिसके अंदर बहुत सारे व्यवहारवादी थे आपके, I hope आप लोगों ने शायद पढ़ा भी होगा कि जैसे आपके थॉर्नडाइक हुए, स्किनर वगैरह, पैवलो वगैरह हुए। तो व्यवहारवादियों ने कंसेप्ट ही दिया था, या व्यवहारवाद से कंसेप्ट निकला था कि जो बच्चा होता है वो एक ब्लैंक पेपर के समान होता है, खाली से उसके स्लेट के समान होता है, ठीक है। एक खाली बर्तन की संज्ञा इसको दी थी कि उसके पास कुछ नॉलेज नहीं होती। जैसे टीचर जो होता है अपना ज्ञान उसके अंदर डाल, डालता जाता है, ये जो खाली बर्तन होता है ये भरता जाता है, या जो ब्लैंक पेपर होता है वो भरता जाता है। तो ये व्यवहारवादियों ने संज्ञा दी। बट जैसे ही आपके कॉग्निटिविज्म आए, ठीक है, या जैसे आपके ये जीन पियाजे आए जिसके अंदर आपको देखने को मिले, इन्होंने कहा नहीं, बच्चे के अंदर भी सोचने की, समझने की अपनी खुद की एक एबिलिटी होती है, ठीक है। तो बच्चा खाली बर्तन के समान नहीं होता है। तो इन्होंने बिहेवियरिज्म की थ्योरी को मना कर दिया, ठीक है, और इसकी आलोचना करी कि बच्चा खाली बर्तन के समान नहीं होता है। तभी तो आप लोग सीटेट के एग्जाम में क्वेश्चन पढ़ते हो कि जो बच्चा जब स्कूल में आता है तो अपनी मातृभाषा लेकर आता है, बच्चा स्कूल में आता है तो अपने अनुभव लेकर आता है, जीवन के प्रति दृष्टिकोण लेकर आता है, ठीक है, इन सभी पूंजियों से लैस होकर आता है जब बच्चा स्कूल के अंदर लेकर आता है, ठीक। तो कॉग्निटिविज्म वालों ने इस थ्योरी को रिजेक्ट कर दिया और इस थ्योरी को माना कि बच्चा स्कूल के साथ अपने इन इन चीजों को लेकर आता है, ठीक। तो ये ऑप्शन भी आपका गलत हो गया, फर्स्ट आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक। आंसर आप लोग दे रहे हो भाई उसका क्रिटिकल थिंकिंग। अच्छा, एनालिसिस नहीं दिया किसी ने, ठीक है, दोनों वह दोनों होंगे भाई, दोनों, ठीक है। कोई क्रिटिकल बता रहा है, कोई एनालिसिस बता रहा है, ठीक है, दोनों हो जाएंगे मेटाकॉग्निशन के अंदर, ठीक।
बैच वाई एप्लीकेशन के ऊपर मिलेगा, ठीक, वहां पर आप सर्च करके ले लिया करो बैच, वहीं पर आपकी सभी सब्जेक्ट की चल रही है क्लास। जीन पियाजे ने सुझाव दिया कि बच्चे बड़ों से अलग सोचते हैं, ये तो हो गया भैया आपका, दो दो बार आ गया क्या? अच्छा यही था। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि जीन पियाजे के अनुसार बच्चों में अर्थपूर्ण अधिगम किस प्रक्रिया में होता है, वो आपको बताना है। मीनिंगफुल लर्निंग के बारे में आपको बताना है। उद्दीपन व प्रक्रिया के अनुबंध की प्रक्रिया में, देखिए जो आपका स्टिमुलस और रिस्पॉन्स है, अभी मैंने आपको बताया ये व्यवहारवादियों की सोच थी कि जैसे व्यवहारवादियों ने इसके बारे में अलग-अलग एक्सपेरिमेंट भी करे थे, जानवरों के ऊपर एक्सपेरिमेंट करे थे कि अगर हम उनको कुछ स्टिमुलस देंगे तो उसके प्रति फिर रिस्पॉन्स करेंगे, यानी कि अनुक्रिया करेंगे। जैसे हम लोगों को ये चीज़ कराई जाती है, ठीक है, या आप लोगों को कराई जाती है कि बेटा एक बार सीटेट का एग्जाम पास कर ले और उसके बाद तुझे कहीं ना कहीं तो सेट करवा देंगे स्कूल के अंदर, या तेरी कहीं ना कहीं शादी करवा देंगे, ये कह देंगे भाई सीटेट का एग्जाम लड़के ने या लड़की ने पास कर रखा है, ठीक है। तो एक स्टिमुलस दिया गया, ठीक है, एक स्टिमुलस दिया गया और स्टिमुलस के बाद उत्ते, ये उत्तेजित, उत्तेजित किया गया और उसके बाद क्या हुई, अनुक्रिया हुई, यानी कि रिस्पॉन्स किया गया, ठीक है। तो ये जो कंसेप्ट आया व्यवहारवादियों की तरफ से आया, और ये जो कंसेप्ट व्यवहारवादियों की तरफ से आया, स्टिमुलस आया और फिर उसके बाद रिस्पॉन्स आया, इसकी वजह से क्या बढ़ती है आपकी रोट लर्निंग बढ़ती है। क्या बढ़ती है? रोट लर्निंग इसकी वजह से बढ़ती है बच्चों के बीच में। क्या बढ़ती है? रोट लर्निंग। और हमको बच्चों को रोट लर्निंग नहीं करानी है, ठीक है, ये बात आप लोग समझ गए। अगला देखते हैं, तब जब इनाम और सजा का प्रयोग किया जाता है, इनाम और सजा का ये भी आपका इसके अंदर नहीं आएगा, ठीक है, ये भी बेसिकली इन्होंने इनके ऊपर सबसे ज्यादा बात करी है। जब वयस्क नियंत्रण लेते हैं वह व्याख्यान देते हैं, यानी कि आपका लेक्चर देते हैं, ये भी नहीं होगा। खुद से आरंभ की गई गतिविधि व खोज में, ठीक है, जो आपके जैसे कॉग्निटिविज्म हो गए या कंस्ट्रक्टिविज्म हो गए, जो अपना ये कहते थे कि बच्चा जब खुद करके सीखे, लर्निंग बाय डूइंग के माध्यम से सीखे, ठीक है, अपने दिमाग का कॉग्निटिव, अपनी कॉग्निशन का यूज करके जब बच्चा सीखे, तब वहां पर एक आपकी मीनिंगफुल लर्निंग देखने को मिलती है, ठीक है। रोट लर्निंग के माध्यम से चीज देखने को नहीं मिलेगी, या किसी ने कुछ हमको पुरस्कार दे दिया उसके माध्यम से मीनिंगफुल लर्निंग देखने को नहीं मिलेगी। घर वालों ने कह दिया कि देख ये सबसे बढ़िया लड़की है, इससे तेरी शादी करा देंगे, बस एक बार सीटेट के एग्जाम में पास हो जा, ठीक है, उसके बाद क्या हो जाएगा, आप लोग मीनिंगफुल लर्निंग नहीं कर पाओगे। अरे ठीक है यार, हो गया तो ठीक है, वरना नहीं बात है। मीनिंगफुल लर्निंग तब होगी जब आप अंदर से इंटरनली रूप से मोटिवेटेड होगे किसी काम के लिए और खुद से आरंभ करोगे किसी काम को करने के लिए, खोजबीन करने के लिए, ठीक है। तो आंसर आपका फर्स्ट आंसर यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है, समझ गए आप लोग। बढ़ते हुए आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। जीन पियाजे ने अधिगम की प्रक्रिया में किसे महत्व दिया, वो आपको बताना है कि किसको महत्व दिया। पहला, सीखने के लिए तत्परता बिल्कुल सही बात है, जितना बच्चा सीखने के लिए तत्पर रहेगा, रेडी रहेगा, उस काम को उतना ही जल्दी वो सीख पाएगा। तो सीखने के लिए तत्परता को दिया। आप लोग अगर सीखने के लिए तत्पर हो तो सीख जाओगे, वरना मैं आपको कितना भी लालच दे दूं, अगर मैं कह दूंगा ना कि आप लोग यहाँ पर सीखने के लिए मेरे पास आ जाओ, मैं आपको उल्टा एक एक हजार रुपए दूंगा, ठीक है, और जो मैं मेरा वाला जो बैच है वो भी आपको फ्री कर दूंगा, उल्टा एक हजार रुपए दूंगा, तब भी आप लोग नहीं सीखोगे। और मैं कह दूंगा कि सीटेट के बाद मान लो कोई वैकेंसी आने वाली है, अगर आपको इस तरीके से मोटिवेट कर दूंगा तो आप लोग सीखने के लिए तत्पर हो गए इंटरनली रूप से, तो सीख जाओगे, ठीक है। नकारात्मक पुनर्बलन, ये नेगेटिव और पॉजिटिव रेनफोर्समेंट आपके सब बिहेवियरिज्म के अकॉर्डिंग आए, ठीक है, कॉग्निटिविज्म के अकॉर्डिंग आपके नहीं आए, कॉम्पिटिटिव फीलिंग नहीं आएगी। फंक्शनल फिक्सनेस यानी प्रकार्यात्मक स्थिरता या कार्यात्मक स्थिरता आप लोग इसको कह लीजिए, या आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग के अंदर आपका देखने को मिलता है, यानी जब कोई समस्या समाधान के अंदर प्रॉब्लम आती है तो आपका ये फंक्शनल फिक्सनेस होता है, यानी जब किसी समस्या को सिर्फ एक ही तरीके से उसका समाधान किया जाए तो आपका कार्यात्मक स्थिर होता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई सीटेट के एग्जाम की तैयारी कर रहा है, उसका बेचारे का पास नहीं हो रहा, बट फिर भी एक ही तरीके से पढ़ा जा रहा है, ठीक है। अगर एक ही तरीके से पढ़ते पढ़ते भी पास नहीं हो रहा तो भाई अपना तरीका बदल ले, ठीक है, अपनी किताबें बदल ले या अपने टीचर को बदल ले। तो उसको किसी समस्या के समाधान के लिए एक ही तरीके को अपनाना नहीं चाहिए, ठीक है। मैंने एक एग्जांपल भी इसका देता हूं। मान लीजिए इस कील से आप लोग इसको ठोक रहे हो हथौड़े से, ठीक है, कील अंदर घुस जाए, अंदर घिस जाए, अब ये कील मुड़ गई <laughs> अब ये कील मुड़ गई तो ये भाई अंदर थोड़ी घुस जाएगी, तो भाई आप लोग क्यों बेफालतू में मेहनत कर रहे हो, तो दूसरा समाधान निकालो, दूसरी कील ठोको या दूसरी और कोई जगह देखो, ठीक है, तो आपका फंक्शनल फिक्सनेस हो जाएगा, ठीक। तो आंसर इसका फर्स्ट था, वैसे ये तो थोड़ा सा मैंने एक्सप्लेन कर दिया, ठीक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि डैश का प्रयोग जीन पियाजे द्वारा संज्ञानात्मक मानसिक अवधारणाओं के वर्णन के लिए किया जाता है। तो भाई दो ऑप्शन तो देखते हैं आप लोग गलत काट सकते हो, कौन से, स्कैफोल्डिंग और आपका जेड पी डी। ये आपका नेक्स्ट क्लास में आएंगे जब मैं आपको लेव वाइगोत्स्की के बारे में बताऊंगा। दो ऑप्शन बचे हैं, अमिताभ बच्चन की तरह मैंने आपको दो ऑप्शन दे दिए, ठीक है, फिफ्टी फिफ्टी का ऑप्शन, बताओ कौन सा हो जाएगा, ठीक, कि किसका प्रयोग संज्ञानात्मक मानसिक अवधारणाओं के वर्णन के लिए किया जाता है, ठीक है। यानी जो आप लोग ये मेंटल कॉन्सेप्ट बनाते हो माइंड के अंदर, जो मैंने बताया, जो एक इसका अपनी नॉलेज का यूज करके, इंफॉर्मेशन का यूज करके किसी के प्रति एक अवधारणा बनाते हो, उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है स्कीमा, ठीक है, इसको क्या कहा जाता है, स्कीमा, इसको कहा जाता है। आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा, ठीक, इसमें तो कुछ भी नहीं था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार अधिकांश बच्चे किस अवस्था में बीते हुए समय, यानी जो उनका पास्ट है, वर्तमान और भविष्य के बारे में स्पष्ट रूप से समझ बना लेते हैं, इन तीनों के बारे में समझ इसको बना लेते हैं, ठीक है।
ठीक है, इसके बारे में आपको बताना है, इन तीनों के बारे में समझ कब बना लेते हैं। ठीक है भाई, आज आपका क्लासरूम के अंदर ही आ गया, पूरा इसको डिस्टर्ब करने वाला। ठीक, बताइए इसके बारे में समझ कब बना लेंगे तीनों के तीनों, बताओ। आपका सेंसरी के अंदर प्री ऑपरेशनल या कॉन्क्रीट? कॉन्क्रीट के अंदर जब बच्चा सात साल से लेकर ग्यारह साल तक का होगा तो इन तीनों के बारे में बच्चा समझ बनाना शुरू कर जाएगा। ठीक है, ठीक, ये आपको शायद स्क्रीन पर ना दिख रहा हो लेकिन मुझे दिख रहा है और इसकी वजह से मेरा पूरा का पूरा दिमाग यहीं पर लग रहा है। इसे भगा भाई, भगा इसे, उठा इसे। ठीक है, हो जा खड़ा, कोई बात नहीं, देख लेंगे तुझे। पकड़ लिया, चल फेंक दे इसे बाहर। पकड़ लिया भाई, पकड़ में आ गया उसके हाथ में। चलो भाई, एक जंगली ने दूसरे जंगली को पकड़ लिया। ये स्क्रीन पर सामने नहीं आता, नाता वाता नहीं है। <laughs> चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने स्क्रीन पर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार किस चरण पर अनैच्छिक क्रियाएं अधिगम का प्रधान और प्राथमिक माध्यम होती है, उसका आंसर आप लोगों को बताना है। ठीक है, छोटा भाई है भाई। <laughs> ठीक है, उसके बारे में आंसर आपको बताना है। यहां पर बात हो रही है आपकी अनैच्छिक क्रियाएं। देखिए दो प्रकार की क्रियाएं होती है, एक होती है ऐच्छिक क्रियाएं, एक होती है आपकी अनैच्छिक क्रियाएं। ऐच्छिक क्रियाएं वो क्रिया होती है जो आपके माइंड के द्वारा कंट्रोल होती है। अभी मैं आपको जिस तरीके से बोल रहा हूं, चिंतन कर रहा हूं, और चिंतन करने के बाद जिस तरीके से डिलीवर कर रहा हूं चीजों को, जिस तरीके से लिख रहा हूं, अगर मैं यहां लिख दूं गधे बच्चे पढ़ रहे हैं, तो भाई ये <laughs> ये मेरे कंट्रोल के बाहर चीज है जो गलती से लिख दी, लेकिन मैं कंट्रोल करके चीजें लिख रहा हूं, तो ये अच्छे ऐच्छिक क्रिया हो गई। अनैच्छिक क्रिया वो हो जाएगी जो माइंड के कंट्रोल के बिना होती है, जैसा हमारा दिल धड़क रहा है, जैसा हमारी जो पाचन क्रिया है, जैसा हम जो सांस ले रहे हैं, ये हमारी अनैच्छिक क्रिया है। ठीक है, अब यहां पर क्वेश्चन पूछा है कि अनैच्छिक क्रियाएं अधिगम का प्रधान और प्राथमिक माध्यम होती है। जो बच्चा अनैच्छिक क्रियाओं के माध्यम से चीजें सीखता है, तो यहां पर पूछा है कौन सी स्टेज के अंदर बच्चा सीखता है अनैच्छिक क्रियाओं के माध्यम से, वो आपको बताना है। तो चलिए इसके बारे में नजर डाल लेते हैं कि कौन सा वो इसके अंदर सही हो जाएगा। ठीक है, ठीक, पहला इसमें दिया हुआ है सेंसरी मोटर स्टेज, बिल्कुल सही बात है। देखिए जब बच्चा आपका जन्म से लेके दो साल तक का होता है तो यही आंसर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। सही आंसर आप लोग दे रहे हो कि जो आपकी अनिच्छिक जो क्रियाएं होती है, जितनी भी आपकी अनिच्छिक क्रियाएं मैंने बताई, इसमें बच्चा जो चीजें सीखता है ना, वो अपने जितने भी सेंसरी ऑर्गन होते हैं, ठीक है, उनके माध्यम से ही बच्चा चीजें सीखता है। ठीक, तो आंसर आप लोग बिल्कुल सही यहां पर दे रहे हो। ठीक, ठीक है भाई, चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखते क्या है।
ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक, नेक्स्ट आपको दिया हुआ है जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार संज्ञानात्मक चिंतन में प्रमुख बदलाव किस प्रक्रिया द्वारा होता है, उसके बारे में जरा आपको बताना है किस प्रक्रिया द्वारा होता है। पहला संतुलीकरण द्वारा। देखिए इक्विलिब्रेशन, इक्विलिब्रेशन को सिंपल सा एक मेथड के माध्यम से समझिए। मैंने आपको दो कंसेप्ट बताए थे, एक बताया था आपको एसिमिलेशन और एक बताया था आपको अकोमोडेशन। ठीक है, ये दो प्रोसेस बताए थे मैंने आपको जो होते हैं आपके अडप्टेशन के, या जिसको आप लोग हिंदी में लिखिए हो अनुकूलन के। ठीक है, अनुकूलन का मतलब होता है जब आदमी वातावरण के अनुसार खुद को ढाल लेता है। अभी जैसे वातावरण चल रहा है कि इसका सीटेट का, तो सीटेट के पेपर के अकॉर्डिंग आप लोगों ने खुद को ढाला हुआ है। ठीक है, तो उसके दो कंसेप्ट होते हैं एसिमिलेशन और अकोमोडेशन। एसिमिलेशन का मैंने आपको बता दिया, जब प्रीवियस नॉलेज के साथ नई नॉलेज को जोड़ा जाता है, पूर्व ज्ञान के साथ नए ज्ञान को जोड़ा जाता है, और जो नया ज्ञान मिलता है जब उस नए ज्ञान को मॉडिफाई किया जाता है, संशोधित किया जाता है, तो आपका अकोमोडेशन होता है। लेकिन इन्हीं दो प्रक्रियाओं के बीच में, यानी जब नए ज्ञान को संशोधित किया जा रहा होता है, इन्हीं दो ज्ञान के बीच में जब इसको बराबर यानी संतुलित किया जाता है, क्या किया जाता है, संतुलित करने की जो प्रक्रिया चल रही होती है उसी को आपका क्या कहा जाता है, इक्विलिब्रेशन किया जाता है। ठीक है, यानी कि आपका संतुलीकरण, देखो नाम में इसके समझ में आता है कि संतुलीकरण, यानी इन दो प्रक्रियाओं के बीच में संतुलीकरण के संतुलीकरण को ही आपका इक्विलिब्रेशन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो आंसर आपका फर्स्ट आंसर यहां पर सही हो जाएगा। ठीक, इरिवर्सिबल मैंने आपको बता दिया, ये रोट मेमोराइजेशन इसका नहीं होगा। डिलेड इमिटेशन, ठीक है, अब देखिए डिलेड इमिटेशन में क्या होगा, डिलेड इमिटेशन में बेसिकली ये आपकी जैसे प्री ऑपरेशनल स्टेज होती है तो वहां पर लगभग बच्चा इसके अंदर आ जाता है। इसमें बच्चा किसी भी वस्तु को देखे बगैर उसके प्रति अनुक्रिया करना शुरू कर देता है उसकी एब्सेंस में। आपने देखा होगा, जैसे मान लीजिए बच्चों को आप किसी जानवर को एक बार दिखा दीजिए और फिर वो जानवर को मत भी दिखाइए, ठीक है, एक बार आपने उसकी वीडियो दिखा दी, फोटो दिखा दी, बच्चा फिर भी उनकी एब्सेंस के प्रति उनकी इमिटेशन करना शुरू कर देगा, अनुकरण करना शुरू कर देगा। अनुकरण का मतलब होता है नकल करना, ठीक है, उनकी एक्टिंग करेगा, ठीक है, बिल्ली की आवाज निकाल देगा, भालू की आवाज निकालेगा, शेर की तरह गुर्राना चालू कर देगा, उनकी तरह चलने की एक्टिंग करना शुरू करेगा, सांप की तरह एक्टिंग करना शुरू करेगा। तो इस प्रकार का डिलेड इमिटेशन करना शुरू कर देता है वस्तु की एब्सेंस के प्रति भी अनुक्रिया करके, ठीक है, ये आप लोग समझ गए। बट इसका आंसर आपका पहला यानी कि इक्विलिब्रेशन आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये अगर आपका संतुलित ना हो, यानी बच्चा इन दोनों प्रक्रिया प्रक्रियाओं के बीच में संतुलन ना बैठा पाए ना, तो आपका डिसइक्विलिब्रेशन हो जाएगा, ठीक है, फिर आपका डिसइक्विलिब्रेशन आपका हो जाएगा, ठीक।
चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर ये रहा। जीन पियाजे के विचार में बच्चों की निजी वॉक यानी कि प्राइवेट स्पीच की बात हो रही है। प्राइवेट स्पीच को आप लोग कह सकते हो ईगोसेंट्रिक स्पीच। कौन सी आपकी? ईगोसेंट्रिक स्पीच। अब देखो ईगोसेंट्रिक आपको अभी मैंने आपको बताई, जब ये बच्चा सोचता है जो मैं सोच रहा हूं, जो मैं कर रहा हूं, जो मैं खा रहा हूं, जो मैं पी रहा हूं, सब मेरे अकॉर्डिंग चले, ठीक है, वही सब चीज ठीक है और सब चीज गलत है। सेम उसी प्रकार से ईगोसेंट्रिक स्पीच, ठीक है, ईगोसेंट्रिक स्पीच में बच्चा क्या सोचता है कि मैं सही बोल रहा हूं, ठीक है, और जो मैं बोल रहा हूं बिल्कुल सही है। और उसके अलावा ईगोसेंट्रिक स्पीच में बच्चे की जो भाषा भी होती है ना वो लाउड हो जाती है, तेज हो जाती है ईगोसेंट्रिक स्पीच में, ठीक है, तेज बोलकर बच्चा बताता है ईगोसेंट्रिक स्पीच में, बट अपने विचारों को सही प्रकार से दूसरों के सामने एक्सप्रेस नहीं कर पाता, रेगुलेट नहीं कर पाता चीजों को ईगोसेंट्रिक स्पीच के अंदर, ठीक है। इसमें पूछा है ईगोसेंट्रिक जो स्पीच होती है बेसिकली वो क्या दर्शाती है। ऑप्शन पहला दिया हुआ है उनकी अग्रवर्ती सोच यानी कि एडवांस थिंकिंग, एडवांस थिंकिंग तो नहीं हुई, ठीक है, तो पहला ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। उनकी अपनी सोच को विनियमित करने की अक्षमता यानी कि रेगुलेट नहीं कर पाता बच्चा, ठीक है, अपने थॉट को इसके अंदर, तो दूसरा ही ऑप्शन यहां पर आपका सही हो जाएगा। उनकी समस्या समाधान युक्तियां नहीं, परासंज्ञानात्मक कौशल मेटाकॉग्निटिव स्किल नहीं, सेकंड आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार किस चरण पर अधिकतर बच्चे दूसरों के दृष्टिकोण को समझने में विशेष कठिनाई महसूस करते हैं? चार ऑप्शन आपको स्क्रीन पर दिए हुए हैं, आपको चार ऑप्शन बताना है कि दूसरा जिस हिसाब से दूसरा समझ रहा है, काम कर रहा है या हमसे क्या चीज चाह रहा है, तो दूसरे के दृष्टिकोण को बच्चे समझने में कठिनाई महसूस कर रहे हैं, वो आपको आंसर बताना है। बताइए सही आंसर इसका क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए। ठीक है भाई, एप्लीकेशन SACHIN ACADEMY ऑफिशियल है, ठीक है, जिस पर आपका ये कंटेंट वगैरह क्लास पूछ रहे हो, ठीक है भाई। तो एक इसमें कर देता है प्री ऑपरेशनल स्टेज के अंदर, जब बच्चा दो साल से लेके सात साल तक का होता है, आंसर सेकंड सी हो जाएगा, ठीक है। आप जो बड़ा आदमी रहेगा बच्चों से कुछ भी चीज़ कहेगा समझाएगा, बट बच्चा उस चीज़ को इतनी अच्छी तरीके से नहीं समझ पाता है, ठीक है। तो प्री ऑपरेशनल स्टेज आपका रहती है, और उसके बाद जैसे ही कंक्रीट में जाता है, कंक्रीट में जाकर ये कंसेप्ट उसको समझ में आ जाता है। मैंने कहा कंक्रीट में जाकर मोस्टली बच्चों को सारे कंसेप्ट उसको समझ में आ जाते हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिए सामने स्क्रीन पर है, बड़ा सा क्वेश्चन है। पांच वर्षीय रीना को दो पारदर्शी यानी कि ट्रांसपेरेंट समरूप गिलास दिखाए गए, जो दोनों ही आकार में छोटे और चौड़े थे। दोनों में बराबर मात्रा में दूध डाला गया, जिसे दिखाने पर रीना ने बराबर होने की सहमति जताई। फिर एक गिलास के दूध को किसी अन्य गिलास में डाला गया, जो अपेक्षाकृत लंबा और संकीर्ण यानी नैरो था। अब रीना का मानना है कि लंबे गिलास में छोटे गिलास की अपेक्षा ज्यादा है। जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार यह क्या दर्शाता है वो आपको बताना है। तो बेसिकली जैसे आ, दो गिलास थे, आ, मेरे पास तो एक ही है भाई, एक गिलास और भी मिल जाएगा यहाँ पर कहीं, बोतल है तो तीन गिलास आए भी नहीं। तो बेसिकली क्या था, आ, दो गिलास थे, तो दो गिलास में बराबर मात्रा में दूध डाल दिया। तो दूध डालने के बाद एक और गिलास ले दिया, लंबा सा बड़ा सा, और उसमें और दूध डाल दिया एक गिलास लेकर। तो वो जो दूसरा लिया वो बड़ा लंबा था, नैरो था, बड़ा था और नैरो था, लंबा था। तो उसको यहाँ पर जो रीना थी उसको ये लगा कि इस वाले में ज्यादा दूध आ गया। तो यहाँ पर इस कंसेप्ट को रीना समझ नहीं पा रही है। तो ये जो इस कंसेप्ट को समझ नहीं पा रही है तो इसको क्या कहा जाएगा, बेसिकली ये क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है। तो देखो इसको क्या कहा जाएगा, पहला इसका विकेंद्रीकरण में कठिनाई, पेन कहा है मेरा, विकेंद्रीकरण में कठिनाई यानी कि डिसेंट्रेशन में उसको प्रॉब्लम हो रही है। देखिए एक होता है आपका सेंट्रेशन, एक होता है आपका सेंट्रेशन यानी कि आपका केंद्रीकरण, यानी कि आपका यहां मैं लिख देता हूं केंद्रीकरण, केंद्रीकरण, और एक होता है आपका डिसेंट्रेशन यानी कि आपका विकेंद्रीकरण। सेंट्रेशन का मतलब होता है जब किसी समस्या का सिर्फ एक ही तरीके से समाधान किया जाए, यानी जब किसी समस्या के समाधान के लिए सिर्फ एक ही तरीके से सोचा जाए, या किसी एक एस्पेक्ट समस्या को कि एक ही किसी एक ही एस्पेक्ट के बारे में सोचा जाए, वो आपका सेंट्रेशन होता है। जैसे अभी मेरे पास मोबाइल है और मैं मोबाइल के बारे में सिर्फ ये सोचूं कि मोबाइल का यूज सिर्फ कॉल करने के लिए होता है, सिर्फ और सिर्फ एक यूज मैंने सोचा। मेरे हाथ में पेन है, पेन का यूज मैं सिर्फ ये सोचूं पेन का यूज सिर्फ लिखने के लिए होता है। तो जब मैं इन चीजों का यूज सिर्फ एक काम के लिए कर रहा हूं, ठीक है, सिर्फ एक एस्पेक्ट के बारे में सोच रहा हूं, तो आपका केंद्रीकरण यानी कि सेंट्रेशन हो जाएगा। बट मोबाइल का यूज तो और भी कामों के लिए होता है भाई। मोबाइल का यूज और किस कामों के लिए होता है? मोबाइल से आप लोग अपना सोशल साइट चला सकते हो, क्लास देख सकते हो, बातें कर सकते हो किसी से भी, ठीक है। और उसके अलावा कैलकुलेटर का यूज कर सकते हो, गूगल के थ्रू जितने दुनिया भर की नॉलेज ले सकते हो। पेन का यूज आप कई जगह यूज कर सकते हो। पेन का यूज मान लीजिए आप किसी टीएलएम के लिए यूज कर सकते हो, मेथड के लिए। लड़की आपने जूड़ा बना सकते यूं पीछे बालों में यूं लगाया और मोड़ दिया अपने बाल, ठीक है, और उसके बाद तोते जैसा बना देगी ऊपर को यूं, ठीक है। और उसके अलावा आप पिटाई के लिए भी यूज में ले सकते हो अगर किसी को मानना हो। तो यहाँ पर दो चीजों के कई सारे प्रयोग निकल गए, तो ये हो जाएगा आपका डिसेंट्रेशन हो जाएगा, ठीक है, यानी विकेंद्रीकरण हो जाएगा। तो आप लोग समझ गए सेंट्रेशन और डिसेंट्रेशन के अंदर। अब यहां पर जो लड़की है वो लड़की एक कंसेप्ट को समझ नहीं पाई कि जो बराबर गिलास में दूध रखा था वो दूसरे वाले में भी तो सेम ही रखा हुआ है। तो ये कंसेप्ट हो जाएगा बेसिकली डिसेंट्रेशन का हो जाएगा, यानी विकेंद्रीकरण में उसको दिक्कत आ रही है, ठीक है। तो आंसर कौन सा सही हो जाएगा? फर्स्ट वाला आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। देखो एनिमिज्म बता दिया मैंने आपको, जीववाद भी जीववाद बता दिया, सिंबॉलिक थॉट बता दिया, हाइपोथेटिकल भी बता दिया। ये तीनों कंसेप्ट मैंने आपको शुरुआत में डिटेल में बता दिए। ये नया आया था, ये आपको बता दिया, ठीक है।
ठीक है। अच्छा ऐसा जूड़ा नहीं पहनते आप, वो देख लेना कौन सा वाला आप पहनते हो, खुले बाल वाला या मतलब लगाती है ना ऐसे, वो बीच में बाल यूं करके और फिर यूं मोड़ के इसी तरीके से, तो उसी तरीके का कुछ है, ठीक है। मतलब यूज में ले आते हैं ना पेन को कई सारे में, वही कहने का मतलब था, ठीक है। लड़कियां इसको अन्यथा में मत लेना, कभी टूटे कमेंट बॉक्स के अंदर कि लड़कियों के ऊपर कमेंट मार देते हो सर, लड़कियों के ऊपर भी मारता हूं मैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार अधिकतर बच्चे किस स्तर पर सामाजिक मुद्दों और न्याय के प्रति समझ स्थापित कर लेते हैं, यानी उनके अंदर एक तरीके से सोशली डेवलपमेंट अच्छा खासा यहाँ पर विकसित देखने को मिल जाता है, वो आपको बताना है, ठीक है। तो वो कौन से मुद्दे हैं जब बच्चा बैठकर अच्छी तरीके से सामाजिक चीजों पर बात करना शुरू कर देता है, ठीक है, जैसा हम करना शुरू करते थे सामाजिक मुद्दों के ऊपर, ठीक। यार जो सलमान खान है तो सलमान खान को भाई बहुत टाइम हो गया शादी करे बिना, अब इसको शादी कर लेनी चाहिए। भाई सलमान खान को सनी देओल से एक बार लड़ाई हो गई थी बचपन के अंदर, ऐसी बातें करते थे हम लोग, ठीक है। यार शक्तिमान की वजह से मतलब ऐसे ऐसे आ, कुछ बच्चों ने मतलब जिस तरीके से प्रॉब्लम हो गई थी, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, इस तरीके की बातें हम बचपन के अंदर करते थे। तो हमारे अंदर जो ये बुद्धि आई थी वो बुद्धि बेसिकली तब आई थी तब हम लोग ग्यारह साल या उससे ज़्यादा की उम्र के हो गए थे। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा उसके अंदर फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज हो जाएगा, फोर्थ आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। सर आप अपने ऊपर ध्यान नहीं दे रहे, तबीयत ठीक नहीं है क्या? भाई टाइम ही नहीं मिल पा रहा, ठीक है, टाइम ही नहीं मिल पाता। अभी देखो डेली क्लास आपकी चलती है, इसमें डेली क्लास में मतलब आपको आना पड़ता है, आ, उसके अलावा कुछ एप्लीकेशन पर क्लास चलती है, उन बच्चों की डेली चलानी पड़ती है, तो अपने लिए टाइम ही नहीं मिल पाता बिल्कुल भी। अगर बीच में छुट्टी आती है, अभी केवीएस वालों के बच्चों के इंटरव्यू चल रहे हैं, उनके इंटरव्यू नहीं छोड़ सकते क्योंकि उनकी सीधी जॉब है, इसके बाद और कुछ उनका प्रोसेस बच नहीं रहा, सीधा इंटरव्यू है। अब उनके दो दिन अभी इंटरव्यू कल है पीजीटी टीजीटी वालों के, फिर पीआरटी वालों के लंबे होने वाले हैं, कुछ बच्चों के पहले दे दिए, तो अगर मैं छुट्टी लूँगा या उनके इंटरव्यू नहीं लेंगे तो दिक्कत फिर उन्हें ही आने वाली है, ठीक। तो मेरे ख्याल से अब आपकी क्लास चलेगी दो तीन महीने तक ऐसी चलने वाला है, उसके बाद देखूंगा दोबारा कुछ बॉडी वॉडी बनाने की, ठीक। चलिए क्वेश्चन आ गया सामने आपकी स्क्रीन पर, क्योंकि आ, सीधा उन बच्चों का तो जॉब का मामला है तो रिस्क ले नहीं सकते बिल्कुल भी, ठीक। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, जीन पियाजे के अनुसार वे क्रियाएं जिन्हें मानसिक स्तर पर निष्पादित और प्रतिलोमित किया जाता है वो कौन सी क्रियाएं होती है, ठीक है। कौन से पर? मानसिक स्तर पर निष्पादित और प्रतिलोमित किया जाता है, वो आपको बताना है, ठीक है। जिनको जिनको रिवर्स भी किया जाता है। देखिए ऑप्शन अगर आप लोग पढ़ोगे तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको बताना है इनमें से सबसे अप्रोप्रिएट कौन सा हो जाएगा। देखिए ठीक है, अब आप बताइए, यहां पर देखिए सिंपल सा अगर आप लोग एक चीज पढ़ोगे, इसमें सिंपल एक चीज दी हुई है कि मानसिक क्रियाएं, वे कौन सी मानसिक क्रियाएं है, जितनी भी मानसिक क्रियाएं आप लोगों ने पढ़ी है, ठीक है, आंसर आप लोगों का बिल्कुल सही जा रहा है। जितनी भी मानसिक क्रियाएं आप लोगों ने पढ़ी है, चाहे आप लोगों ने इगोसेंट्रिक पढ़ा हो, चाहे आप लोगों ने कंजर्वेशन पढ़ा हो, चाहे आप लोगों ने सेंट्रेशन पढ़ा हो, डिसेंट्रेशन पढ़ा हो, ये सभी आपके क्या होते हैं, ऑपरेशन होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, ऑपरेशन होते हैं, संक्रिया आपकी होती है, ठीक है। तो आंसर सिंपल सा इसमें आप लोगों को फोर्थ लगा देना है। क्या लगा देना है, सिंपल इसमें आप लोगों को फोर्थ आंसर लगा देना है, ठीक। हाँ, ये मेरे वाले कमेंट पीछे चल रहे हैं या उसमें चल रहे हैं? अच्छा अच्छा, हाँ मैं सोचूं ये पिछले वाले का आंसर क्यों दे रहे हैं। ठीक है, ये हो गया भैया आपका। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला देखिए सामने स्क्रीन पर, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। जीन पियाजे के सिद्धांत में ये हमने करा दिया ना, उन्नीसवां, उन्नीसवां हो गया, बीसवां। जीन पियाजे के सिद्धांत में किसी वस्तु के सामने ना होने की स्थिति में चिन्हों द्वारा उसे दर्शाकर काम करने की योग्यता क्या कहलाती है, वो आपको बताना है। अगर कोई चीज सामने नहीं है बट किसी सिंबल्स के द्वारा भी उसको प्रदर्शित करने की, उसको दर्शाती दर्शाने की योग्यता क्या कहलाएगी, वो आपको बताना है। मान लीजिए मैं आपसे कहूँ लेज, और लेज किसकी तरह दिखता है, तो आप कहोगे सर तितली जैसा, जैसे छोटे बच्चे ने कहा। ये एग्जाम्पल मैंने शुरुआत में आपको दे दिया था। किसको दर्शाता है, आपका सिंबॉलिक थॉट को, ठीक है, लाक्षणिक प्रकार्यता को दर्शाता है। आंसर आपका सेकंड सी हो जाएगा। बाकी के तीन ऑप्शन, कोई ऑप्शन ऐसा नहीं बचा जो मैंने आपको ना बताया हो, ठीक है। तो तीनों ऑप्शन आप लोगों को मैंने डिटेल में एक्सप्लेन करे हुए, ये भी करा हुआ था, बट आपका थोड़ा सा इसके बारे में अलग से बता दिया क्योंकि ऑप्शन के अंदर पूछा हुआ था ये, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सामने स्क्रीन पर आ गया। जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार अगर एक स्कीम संतुष्ट परिणाम नहीं दे रहा है तो क्या उत्पन्न होगा। देखिए अगर कोई स्कीम संतुष्ट परिणाम नहीं दे रहा है, यानी एसिमिलेशन और अकोमोडेशन के बीच में संतुलन नहीं दे, बन पा रहा है, तो कौन सी प्रक्रिया हो जाएगी, इक्विलिब्रेशन, डिसइक्विलिब्रेशन, ठीक है, वो आपको बताना है कौन सी हो जाएगी, डिसइक्विलिब्रेशन की समस्या हो जाएगी। आंसर आपका सेकंड से हो जाएगा। जेडपीडी का इससे कोई मतलब नहीं है, कंजर्वेशन आपको बता दिया, इमिटेशन आपका नहीं होगा, सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक। ठीक है भाई, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आपका। और देखिए जीन पियाजे के आ, मैंने सेलेक्टेड क्वेश्चन लिए, इन क्वेश्चन को अगर आपने जीन पियाजे के कर लिया, यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार बार आते हैं जो रिपीट होते हैं, ठीक है। इनको आप लोग जब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को सोल्व करोगे ना, यही सब क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। बस इतना सा एक छोटा सा फर्क देखने को मिलेगा, प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। कोई एक इक्वेशन दे देगा एग्जामिनर और उस इक्वेशन पर आधारित क्वेश्चन आपको मिलेगा बस, वरना आपका सेम आने यही है सारे के सारे।
क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की चार चरण प्रतिपादित करने के लिए आलोचना की जाती है, ये हमने पढ़ लिया। यह आलोचना बाल विकास की किस बहस के अंतर्गत आती है? अब देखिए मैंने आपको बताया हुआ है कि बाल विकास के अंदर बहुत सारी डिबेट्स यानी कि बहस हुई थी, बहुत सारी का समाधान पहले ही हो गया, बहुत सारी कुछ अभी भी चल रही है और बहुत सारी आगे चलती भी रहेगी, ठीक है। अब उनमें से एक डिबेट ये हुई थी, एक बहस ये हुई थी कि जो विकास होता है, यानी जो विकास की एक डिबेट हुई थी कि जो विकास होता है क्या वो कंटिन्यू होता है या डिसकंटिन्यू होता है। और ये आपके सीटेट के एग्जाम में ये क्वेश्चन जब से ऑनलाइन एग्जाम हुआ है तब से पूछा भी जा रहा है कि विकास एक कंटिन्यूअस चलने वाला प्रोसेस होता है, कि जो विकास होता है एक आपका कंटिन्यूअस चलने वाला प्रोसेस होता है या फिर आपका पर्टिकुलर जो स्टेज होती है उसमें चलने वाला प्रोसेस होता है, या ठीक है, यानी कि आपका स्टेज वाइज स्टेज चलने वाला प्रोसेस होता है। तो ये क्वेश्चन भी आपका बना था। देखिए अब यहां पर जो कुछ मनोवैज्ञानिक थे वो यहां पर बट गए। कुछ मनोवैज्ञानिक ने कहा कि जो विकास होता है वो एक कंटिन्यूअस चलने वाला प्रोसेस होता है, जो आपके जब माँ के गर्भ से, जब से विकास, बच्चा माँ के गर्भ में रहता है तब से शुरू होकर और मृत्यु तक विकास चलता रहता है। बट कुछ मनोवैज्ञानिक ने, जिसके अंदर नाम आता आपका जीन पियाजे, उन्होंने कहा नहीं भाई विकास कंटिन्यूअस चलने वाला प्रोसेस नहीं है। इन्होंने कहा कि विकास पर्टिकुलर स्टेज बाय स्टेज चलता है, जिसके लिए इन्होंने विकास की चार स्टेज बताई कि फर्स्ट स्टेज के अंदर इस प्रकार से विकास होगा, सेकंड में ऐसे, थर्ड में ऐसे, फोर्थ में ऐसे, ऐसे इनके साथ और भी आगे जैसे एरिक्सन वगैरह वो भी आगे, ठीक है। तो इन्होंने कुछ मनोवैज्ञानिक ने इस प्रकार से विकास को स्टेप बाय स्टेप स्टेज के अंदर बताया, लेकिन अंत में जाके ये वाली जो बहस हुई, ये जो डिबेट हुई, इसका सॉल्यूशन हो गया है और ये डिबेट पूरी तरीके से आपकी समाप्त हो चुकी है। और इसका समाधान फाइनली ये है कि विकास आपका कंटिन्यूअस चलने वाला प्रोसेस है, डिसकंटिन्यूअस चलने वाला प्रोसेस नहीं है, ठीक है, यानी निरंतर चलने वाला प्रोसेस है। तो आपको ये बात समझनी है। अभी आपका जो ऑनलाइन एग्जाम हुआ है उसमें भी कई क्वेश्चन पूछे गए कि जो विकास होता है क्या वो डिसकंटिन्यूअस प्रोसेस होता है? जी नहीं, विकास आपका कंटिन्यूअस चलने वाला प्रोसेस होता है, डिसकंटिन्यूअस प्रोसेस यानी कि आपका अनिरंतर प्रोसेस नहीं होता है, ठीक है। ये बात आप लोग समझ गए। और अनिरंतर प्रोसेस की यानी स्टेप बाय स्टेप हर स्टेज के अकॉर्डिंग बात कौन करते हैं? आपके पियाजे इस बात को करते हैं। तो बाल विकास की किस बहस के अंदर आएगा, जो इनकी आलोचना की गई थी जीन पियाजे की, आपकी थर्ड वाली बहस के अंदर आपका आ जाएगा, ठीक है। आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा, ठीक। चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा नेक्स्ट। निम्नलिखित में से कौन जीन पियाजे की संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की आलोचना है? दोबारा से आलोचना आ गई। बच्चों का विकास उनके सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ पर निर्भर होता है। यार ये क्वेश्चन तो हमने करा दिया ऊपर, ठीक है। बच्चे सक्रिय प्राणी है, बच्चों की सोच वयस्कों से अलग है, ठीक है। ये क्वेश्चन तो ऊपर हो गया हमारा, ठीक है। ये बाई मिस्टेक गलती से दोबारा रिपीट हो गया है और ये एक क्वेश्चन गलती से रिपीट हो गया, मेरी तरफ से बोनस नंबर है, जैसे सीबीएसई वाला कभी कभी दे देता है, तो जाओ मजे करो तुम लोग, ठीक है। <laughs> बोनस नंबर लेके इसको।
चलिए बढ़ते हुए आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। ये रहा स्क्रीन पर। जीन पियाजे के अनुसार शिक्षक के सबसे महत्वपूर्ण गुण क्या होने चाहिए वो आपको बताना है। देखिए जीन पियाजे शिक्षक के बारे में बात करते हैं कि शिक्षक आपका कभी भी कठोर नहीं होना चाहिए और ना उसकी कठोरपूर्ण नीति होनी चाहिए बच्चों के अकॉर्डिंग, ठीक है। यानी रिगिड वर्ड के बारे में मना करता है कौन, आपका पियाजे। तो शिक्षक के बारे में क्या कहता है कि शिक्षक क्या होना चाहिए, लचीलापन होना चाहिए और उसके शिक्षण के अंदर भी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो लचीलेपन की बात करता है तो आंसर आपका फोर्थ हो जाएगा कि लचीला लचीलापन और गतिशीलता की बात करता है कि वो डोमिनेट नहीं होना चाहिए, ऑथोरिटेटिव नहीं होना चाहिए, इनफ्लेक्सिबिलिटी की बात नहीं करता, लचीलेपन की और गतिशीलता की, मोबिलिटी की बात करता है जीन पियाजे, इसकी बात करता है, ठीक है। बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा स्क्रीन पर। नेक्स्ट, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत पर आधारित शैक्षणिक तकनीक निम्न में से क्या काम करेगी वो आपको बताना है। बता कौन सी पेडागोजिकल स्ट्रेटेजी यहां पर काम करेगी, उसका आंसर जरा आप लोग मुझे बताइए। विषय वस्तु को वस्तु को रट कर याद करने पे देखे रोट लर्निंग के बारे में इन्होंने नहीं कही, क्योंकि कॉग्निटिविज्म जो हुए उन्होंने रोट लर्निंग की बात बिल्कुल नहीं कही। इन्होंने कहा कि बच्चा खुद अपने ज्ञान का यूज करके, कॉग्निशन का यूज करके चीजों को समझे और अपना खुद करके यहाँ पर सीखे, तो इस बात को इन्होंने रोट लर्निंग की बात नहीं कही। बिहेवियरिज्म के अकॉर्डिंग रोट लर्निंग की बात हुई आपका, ठीक। पाठ्यक्रम को तैयार करते समय बच्चों की उम्र को ध्यान रखा जाए, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। बच्चों की एज को ध्यान में रखे पाठ्यक्रम को तैयार करते हुए, करिकुलम को तैयार करते समय, इस बात को इन्होंने जरूर कहा, ठीक। विषय वस्तु को अमूर्त से मूर्त के क्रम में प्रस्तुत करे, ये बात भी नहीं है, ये गलत हो जाएगा। इनाम और दंड की बात इन्होंने नहीं करी, आंसर आपका सेकंड सही हो जाएगा। पियाजे के सिद्धांत में कौन कौन सी बात थी, चिंतन के बारे में इन्होंने क्या क्या बात करी, ठीक है। थोड़ा सा पियाजे और वाइगोत्स्की के बारे में एक डिफरेंस था, उसके बारे में बात होगी। इनके कौन कौन से विचार थे उनके बारे में बात होगी। पेडागोजिकल या और जितने भी एस्पेक्ट है उनके बारे में क्या क्या कथन थे वो बात होगी। ये टॉप ऐसे क्वेश्चन थे जो आज की वीडियो के अंदर मैंने लिए हुए, और आई थिंक एक क्वेश्चन बस रिपीट हुआ है, वरना सारे आपके सेलेक्टेड क्वेश्चन थे और यही क्वेश्चन बार बार आपके एग्जाम के अंदर रिपीट होते हैं, ठीक है। यही क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है आपके एग्जाम के अंदर। तो बताइए अब आप लोगों का कितना स्कोर हुआ है। एंड आई थिंक के पच्चीस क्वेश्चन नहीं थे, क्योंकि एक क्वेश्चन के अंदर मैंने कई कई ऑप्शन आप लोगों को बताए हुए, शायद ये आपके मेरे ख्याल से साठ एक क्वेश्चन ना बने गए हो, क्योंकि कई सारे ऑप्शन मैंने सोल्व कराए हुए, ठीक है। तो आप लोग बताइए कि कितना आप लोगों का स्कोर हुआ है, और उसके बाद मिलूंगा कल आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, वही आपके आठ बजे। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, और साथ में जो नए लोग आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको बाकी की वीडियो मिलती रहे। जो बच्चे कोर्स के बारे में पूछ रहे थे तो भाई एप्लीकेशन के ऊपर जाकर कोर्स के साथ आप लोगों को कंटेंट भी यहीं पर मिल जाएगा, ठीक है। बताइए अब आप लोगों का भाई स्कोर एक बार मैं नज़र डाल लेता हूँ, ठीक है, ठीक है भाई।
ठीक, हाँ कुछ बच्चों के अच्छे आ रहे हैं, कुछ बच्चों के दस बारह भी है। तो यार यूट्यूब पर तो मैंने इतना कंटेंट कराया है, इतनी फ्री, फ्री क्लास कराई है, आप लोग उसका यकीन नहीं करोगे, तो आप लोग उनको भी देख सकते हो, वो पूरा काम करेगी आपके लिए, ठीक है। होगी ज्योग्राफी की भी क्लास होगी आपकी, उस पर टेंशन मत लीजिए, ठीक है। ठीक, स्कोर सभी का मतलब आ, मिलता जुलता सही है, कुछ ही बच्चे हैं जिनका भी आ, थोड़ा अलग है। नहीं, बिहार सेवन्थ फेज के लिए इंटरव्यू नहीं है भाई अभी तक। मेरा घर मेरा घर भाई दो घर है मेरे बेसिकली, एक मेरा दिल्ली के अंदर है और दूसरा मेरा बागपत के अंदर है, ठीक है। ठीक है, लाइव क्लास यूट्यूब पर या एप्लीकेशन पर? यूट्यूब पर आठ बजे चलती है और एप्लीकेशन पर तो वो तो दिया होता है टाइम टेबल, वहाँ आपको मिल जाएगा। अच्छा मौसम, आप व्हाट्सअप मैसेज कर दो, टीम वाले आपको रिप्लाई कर देंगे, ठीक है। उनके पास काफ़ी मैसेज आते हैं तो थोड़ा रिप्लाई करने में लेट हो जाता होगा, बट डोंट वरी, आपको मिल जाएगा रिप्लाई, ठीक। सचिन सर को शादी कर ली, अच्छा भाई ठीक है भाई, कर लेंगे शादी। <laughs> चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अब आपसे आ, कल आठ बजे किसी दूसरी क्लास में। तब तक आप लोग पढ़ते रहना, ध्यान रखना, गुड नाइट, टेक केयर।